नमस्कार, मैं सुनील वर्मा आपका स्वागत करता हूं एक नए प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Result Mitra. Result Mitra के इस प्लेटफॉर्म पर एक नई जर्नी आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये नई जर्नी है Indian Geography अर्थात भारत के भूगोल की। न सिर्फ हम एक नई जर्नी स्टार्ट करने जा रहे हैं बल्कि एक इतिहास बनाने जा रहे हैं। अब प्रश्न आएगा कि सर एक नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है तो इतिहास कैसे बनेगा? इतिहास ये इस रूप में बनने वाला है कि इसके सभी टॉपिक को मैं एक तरफ से कंप्लीट करवाने वाला हूं। दूसरी बात, इस टॉपिक को मैं इतने शानदार तरीके से कंप्लीट करवाऊंगा कि अगर आपने इससे पहले Indian Geography पढ़ा भी होगा, किसी से भी पढ़ा होगा, तब भी आपको यहाँ पर इतनी नई चीजें मिलेंगी कि आपका इंटरेस्ट इस टॉपिक में बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और मैं इस टॉपिक को ऐस जिस तरह से समझाना चाह रहा हूं, अगर आप समझ गए और आप बिल्कुल समझेंगे तो आप देखिएगा न सिर्फ आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा बल्कि आपका स्कोर भी बढ़ेगा। इसका मतलब है कि इस टॉपिक से, इस सेगमेंट से जितने भी प्रश्न आने वाले हैं, आप सभी प्रश्नों का उत्तर मुस्कुरा कर देंगे। ये जो भारत के भूगोल की हमारी जर्नी है, यह मैंने इसलिए स्टार्ट किया है क्योंकि कुछ दिन पहले मैं एक प्लेटफॉर्म पर Indian Geography ही पढ़ा रहा था और वह पूरी नहीं हो पाई। ऐसे में मेरे पास एक ही विकल्प था, वह यह था कि मैं किसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से इस पूरे सेगमेंट को कवर करूं और इसीलिए मैं आज आपके सामने हूं। और आप देखिएगा कि अगर आप इस जर्नी का हिस्सा बनते हैं, आप मेरे साथ जुड़ते हैं, तो मैं आपको एक भरोसा दिलवाता हूं, वह यह है कि आपसे ज़्यादा बेहतर तरीके से किसी के पास Indian Geography की जानकारी नहीं होगी। आपका हर टॉपिक पर जो समझ का स्तर है, कॉन्सेप्ट की जो क्लियरिटी है या जो फैक्ट को लंबे समय तक याद रखने की कैपेसिटी है, वो इतनी बेहतर होने वाली है कि कुछ दिनों के बाद ही अगर आपसे कोई पूछेगा कि सबसे बेहतर सब्जेक्ट आपका कौन सा है, तो आप Indian Geography बताने वाले हैं। और ये दावा मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं इस सब्जेक्ट को इसके डिसिप्लिन के हिसाब से पढ़ाऊंगा। जैसा कि आपको पता है, भूगोल एक साइंटिफिक सब्जेक्ट है, इसलिए मैं इस सब्जेक्ट को उसके साइंस, उसके डिसिप्लिन के अनुसार आगे बढ़ाऊंगा। और आप देखिएगा कि जितने भी टॉपिक कंप्लीट होंगे वह आपके दिमाग में बिल्कुल शीशे की तरह क्लियर होंगे। टॉपिक दो तो रूप में क्लियर होते हैं, एक ऊपर से भी हो जाता है, हमें पता ही नहीं चलता कि क्या पढ़ लिया, फिर हम अपने को जो है कि अंडर एस्टिमेट करते हैं, हमको लगता है हम ही नहीं समझ पाए होंगे, गुरुजी ने तो सही से समझाया होगा। मैं आपको कह रहा हूं कि अगर आपने इससे पहले कभी भी भूगोल नहीं पढ़ा होगा तब भी आप देखिएगा शानदार जानकारी आपके पास मिलने वाली है। बस आपको कुछ काम करना होगा। पहला काम ये कि जो जो मैं चीज़ें बताते चलूं उसको करते चलिएगा, उसको होमवर्क के रूप में लीजिएगा।
दूसरा, यहाँ पर जब आप टॉपिक पढ़ रहे हैं तो समझने का प्रयास कीजिएगा, फैक्ट ढूंढने और रटने याद करने का प्रयास मत कीजिएगा। जितने फैक्ट्स आपको चाहिए मैं सब दूंगा, लेकिन कॉन्सेप्ट के साथ दूंगा और उस कॉन्सेप्ट को आने में थोड़ा समय लगेगा। इसका मतलब है कि मैं कोई चीज़ लाकर बमबारी नहीं कर दूंगा। तो कई लोगों को लगेगा सर गुरुजी स्लो पढ़ा रहे हैं, स्लो नहीं पढ़ा रहे हैं। एक एक नींव, एक एक ईंट रखूंगा, नींव बनाऊंगा, महल बनाऊंगा और देखिएगा Indian Geography का जो ये महल होगा इतना खूबसूरत बनने वाला है कि आप हमेशा Indian Geography के लिए इस क्लास को प्रेफर करेंगे। जब भी आपको रिवीजन करना होगा आप चाहें तो इस क्लास को देख लीजिएगा और आपकी जो जानकारी है एकदम ताज़ा हो जाएगी। तो आइए हम इस Indian Geography के सेगमेंट को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यह Indian Geography का पहला लेक्चर है। अब पहला लेक्चर अगर आप कर रहे हैं और इससे पहले आपने Indian Geography के सिलेबस और उसकी स्ट्रेटजी पर जो मेरा बनाया गया Video है अगर आपने नहीं देखा है तो मैं प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसको देख लीजिएगा, जिससे आपको पता चल जाए कि आखिर हमें क्या-क्या पढ़ना होता है और वहाँ पर मैंने बताया है कि हमें कैसे पढ़ना है। वो चीज़ें मैं यहाँ पर नहीं बताऊंगा, सीधे मैं टॉपिक पर आ जाता हूँ जो टॉपिक आज हमें डिस्कस करना है। लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा, मेरी क्लास में रटना माना है, समझना ज़रूरी है। समझने के उद्देश्य से बैठिए, कॉपी पेन लेकर बैठिए। स्लाइड पर आपको बहुत कम चीज़ें मिलेंगे, अर्थात अगर आप ये सोच कर आए होंगे कि स्क्रीन पर टेक्स्ट ही टेक्स्ट होगा, आप पढ़ लेंगे, नोट कर लेंगे, तो नहीं। मैं एक एक लाइन आपके सामने रखूंगा, समझाऊंगा, एक एक शब्द जो मैं यूज करने वाला हूं उसको समझाऊंगा। तो आपका जो अप्रोच होना चाहिए वो ऑफलाइन क्लास के रूप में होना चाहिए। आप कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, जो मैं समझाते चल रहा हूं, जो आप समझते चलिएगा, नोट करते चलिएगा। हाँ, अब आप में से कुछ लोगों की चिंता होगी, उनको आदत पड़ जाती पीडीएफ की कि सर पीडीएफ नहीं मिलेगा क्या, हमको नोट करना होगा। मैं आपसे कहूँगा नोट करते चलिए, आपका नोट्स में आप बन जाएगा, दूसरा पीडीएफ भी मिलेगा। तो अगर आप चाहें तो नहीं बनाए नोट्स, लेकिन ये इस तरह से अगर आप क्लास करेंगे ना तो आपकी प्रोडक्टिविटी थोड़ी कम होगी। नोट्स बनाते चलेगा, पीडीएफ भी मैं दूंगा। पीडीएफ कहाँ दूंगा? मैं Result Mitra के जो है कि Telegram चैनल पर, उसका लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप कर लीजिए। दूसरा, अगर आपने भारत के भूगोल और उसकी स्ट्रेटजी का Video आपने नहीं देखा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि उसको देख लीजिएगा। इस Video को अभी यहीं रोक दीजिए, उसको देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि हमें कौन-कौन से टॉपिक कवर करने हैं, उनकी सीक्वेंसिंग क्या होगी। आइए, हमारा जो पहला टॉपिक है इसमें हम बात करने जा रहे हैं बहुत ही आसान शब्दों में, वह है भारत के अक्षांशीय और देशांतीय विस्तार और उससे जुड़े हुए कॉन्सेप्ट्स पर। अब आप कहेंगे सर इसमें भी कॉन्सेप्ट है। जी हाँ, इसमें कॉन्सेप्ट है, बहुत शानदार कॉन्सेप्ट है। अगर आपने ये टॉपिक पहले भी पढ़ा है तो आज पढ़कर देखिए। अब कितने देर का टॉपिक होगा मुझे नहीं पता, लेकिन जितनी देर आप रहेंगे आप बहुत सी चीज़ों को सीखकर यहाँ पर जाने वाले हैं। ये हमारा पहला टॉपिक है। अब देखिए यहाँ पर दो शब्द हैं, अक्षांशीय और देशांतीय विस्तार भारत के विषय में। अब अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं, वह क्यों हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, तो अगर आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं जिसमें आपको अक्षांश रेखाओं और देशांतर रेखाओं की ये दोनों अलग-अलग वीडियो हैं, स्पष्ट जानकारी हो जाए। अगर आप वो वीडियो नहीं देखना चाहते हैं, आपको लगता है कि नहीं सर हम यहीं से आगे बढ़ेंगे, तो आप बने रहिए, मैं यहाँ पर भी आपको समझाने का प्रयास करूँगा। लेकिन हाँ, जो अक्षांश और देशांतर रेखाओं की वीडियो है उसमें बहुत डिटेल में हमने समझाया है, यहाँ पर उसका मैं पाँच परसेंट बताऊंगा जितने से हम इस टॉपिक को लेकर आगे बढ़ सकें, क्योंकि अगर मैं अक्षांश और देशांतर रेखाओं को यही समझाने लगूंगा तो हमारा जो टाइटल है ना कि भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार, इस टॉपिक को हम कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो अगर अगर आपको अक्षांश और देशांतर रेखाओं के विषय में जानना है तो वह जो वीडियो है उसको देख लीजिएगा, उसका लिंक आपको आई बटन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो टॉपिक का टाइटल है वह है कि हमें भारत के अक्षांशीय और देशांतीय विस्तार को डिस्कस करना है। अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं, जैसे मान लेते हैं ये हमारी पृथ्वी है, है ना, थोड़ी सी गोल हो गई होगी, चल, और पृथ्वी का अगर हम ये इसको पृथ्वी मान लेते हैं तो मान लेते हैं इसका ये सेंटर पॉइंट है। तो पृथ्वी के केंद्र से मिलाकर अगर हम मैं एक रेखा खींच दूं तो आप कहेंगे कि सर ये तो भूमध्य रेखा हो गई। भूमध्य रेखा कौन सी रेखा होती है? जो पृथ्वी के मध्य से होकर गुजरती है। भूमध्य, भू मतलब पृथ्वी, और पृथ्वी के मध्य से गुजरने वाली रेखा को हम भूमध्य रेखा बोलते हैं। इसी को हम लोग विषुवत रेखा भी बोलते हैं, इसी को इंग्लिश में इक्वेटर भी बोलते हैं, और इसी को जीरो डिग्री अक्षांश रेखा भी बोलते हैं। प्रश्न आएगा जीरो डिग्री अक्षांश रेखा क्यों बोलते हैं? तो देखिए यहां पर मैंने लिख दिया जीरो डिग्री। अब आपका प्रश्न है, अगर आपने अक्षांशीय रेखाओं वाला वीडियो नहीं देखा होगा तो ये प्रश्न आपका हो सकता है ये जीरो डिग्री क्यों है। हमें पता है हमारे जो पृथ्वी का जो कोण है वो गोल है रूप में है, तो वह 360 डिग्री का है, है ना। पृथ्वी गोल है तो उसका जो कोण है वो कितने डिग्री का बनता है, 360 डिग्री का। और अगर मैं यहाँ पर यह पृथ्वी के सबसे उत्तरी भाग को मिलाकर एक सीधी रेखा खींच दूं, कहां पर, विषुवत रेखा पर, तो यहां पर एक एंगल बन जाएगा। कितने डिग्री का बना, 90 डिग्री का। इसका मतलब है कि यह जो हमारी रेखा है यह क्या हुआ, एक आधार रेखा के रूप में काम करती है। और यह जो पॉइंट है, यह यहां पर कोई स्थान होगा, वह क्या होगा, वह 90 डिग्री पर होगा। इसीलिए आपने देखा होगा यहां पर लिखा होगा आपके एटलस में 90 डिग्री, ठीक है। तो यह स्थान 90 डिग्री पर क्यों है, क्योंकि यह भूमध्य रेखा यह पृथ्वी के केंद्र से मिलाकर खींची गई सीधी रेखा पर जो लंब डाला जाता है उसके हिसाब से 90 डिग्री पर यह बनी हुई, ठीक है। आपने देखा होगा कि ऐसे कुछ रेखाएं खींची गई होती हैं। अब ये रेखा का क्या मान होगा उसको समझिए। मान लेते हैं मैं इस स्थान को ऐसे सेंटर से मिला देता हूं, इस स्थान को ऐसे सेंटर से मिला देता हूं, तो मुझे ऐसा लग रहा है लगभग 30 डिग्री का एंगल बन रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर ये लगभग 30 डिग्री का, तो मैं क्या बोल दूंगा, यह 30 डिग्री की अक्षांश रेखा है। ठीक इसी तरह से अगर मैं यहाँ से क्या करूं, ऐसे जो है कि इन दो स्थानों को पृथ्वी के केंद्र से मिला दूं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे यहाँ से लेकर इसने क्या किया, लगभग 50 डिग्री का कोण बना दिया। तो मैं क्या करूंगा, इसको मैं 50 डिग्री अक्षांश रेखा बोल दूंगा। जैसा कि यहाँ पर जो स्थान था इसने क्या किया था, पृथ्वी के केंद्र से जो है कि मिलाकर खींची गई रेखा पर 90 डिग्री का एंगल बनाया था। ठीक है, तो आई होप आप समझ पाए होंगे कि इसको आप जीरो डिग्री क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई कोण बन ही नहीं रहा, ये सीधी रेखा आधार रेखा के रूप में काम कर रही है, तो इसका वैल्यू जो है जीरो डिग्री। कोई स्थान अगर यहाँ पर होगा तो उसकी डिग्री क्या होगी, 1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री, कुछ भी बन सकता है। कोई स्थान यहाँ पर होगा, वह कितने अक्षांश की रेखा होगी, अगर हम मैं इस स्थान को मिलाकर यहाँ पर खींच दूं, जितने डिग्री का एंगल बनेगा उसका मान वही होगा। तो हम जब पृथ्वी के ग्लोब को देखते हैं, मैप को देखते हैं, तो उसमें हमें लिखा मिलता है कि 30 डिग्री, 20 डिग्री पर कोई स्थान है, है ना। तो वो क्या होता है, यह इसी प्रकार का कोणीय वैल्यू होता है। तो अक्षांशीय रेखाओं को आसान शब्दों में मैं समझाऊं तो क्या है कि पृथ्वी पर पश्चिम से पूरब की ओर खींची गई सीधी रेखाएं, जो कि काल्पनिक रेखाएं, क्योंकि हमने पृथ्वी पर ऐसी कई रेखा में देखने को नहीं मिलती, कोई ऐसी दीवार नहीं, काल्पनिक रेखाएं हैं जिसको हमने क्या किया है, वर्ल्ड के मैप पे खींच लिया। तो वह पश्चिम से पूरब की ओर खींची गई काल्पनिक रेखाएं जो पृथ्वी के केंद्र पर, है ना, पृथ्वी के केंद्र पर डाली गई कोणीय वैल्यू को बताती हैं, उनको हम अक्षांश रेखाएं बोलते हैं। और सभी अक्षांश रेखाएं समानांतर हैं, ठीक है, ये समानांतर रेखाएं, और ये जो समानांतर रेखाएं हैं यह उत्तर और दक्षिण में आपको देखने को मिलेंगे। अब प्रश्न आएगा उत्तर दक्षिण कैसे हुआ, तो देखिए अगर हमने हमें जब भी दिशा का निर्धारण करना होता है तो हम ऐसा एक चिन्ह बना लेते हैं, और इस चिन्ह इसके यह जो भाग है इसके इधर वाला भाग उत्तर, इधर दक्षिण, इधर पूरब, इधर पश्चिम, हम ऐसे ही तो बोलते हैं। अब देखिए यह जो आपने रेखा खींचा, ये पृथ्वी के केंद्र से मिलाकर खींची गई रेखा है जिसको आपने कहा भूमध्य रेखा, तो इसके उत्तर वाले भाग को हम बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध, और इसके दक्षिण अर्थात इक्वेटर के या विषुवत रेखा के जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के दक्षिण वाले भाग को बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध अर्थात साउदर्न हेमिस्फीयर, इसको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो भी कोई अक्षांश रेखा लिखा होगा उसके साथ उसका नॉर्थ या साउथ लिखा होगा। जैसे ये 90 डिग्री है, इसके साथ होगा वर्ड नॉर्थ जुड़ा होगा, ये भी तो स्थान 90 डिग्री पर है, तो इसका वैल्यू क्या होगा, 90 डिग्री साउथ, राइट।
ठीक इसी तरह से 50 डिग्री है तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, नॉर्थ, ये 30 डिग्री है, इसके साथ नॉर्थ। इसी तरह मान लो यह जो रेखा है ये 50 डिग्री है तो इसके साथ क्या वर्ड जुड़ेगा, साउथ। ठीक है, तो अक्षांश रेखाएं क्या रेखाएं, कौन सी रेखाएं होती हैं जो भूमध्य रेखा के समानांतर जो है कि पश्चिम से पूरब की ओर खींची गई होती हैं। अब देखिए ये अक्षांश रेखाएं हमारे लिए जरूरी क्यों हैं? यह रेखा इसलिए जरूरी है क्योंकि जब हम विश्व में जलवायु, विश्व में देखते हैं कि किस हिस्से में किस प्रकार की जलवायु है, किस प्रकार की वर्षा होती है, किस प्रकार की फसलें होती हैं, क्या जो है कि किस प्रकार के वनस्पतियां मिलती हैं, तो हर जगह अक्षांश का रोल आता है। अर्थात जो अभी गर्मी पड़ रही है, कुछ समय पहले ठंडी पड़ रही थी, इसका जो निर्धारण है वह अक्षांशीय रेखाओं पर होता है। तो आगे जो हम अपना टॉपिक पढ़ने वाले हैं कि भारत का अक्षांशीय विस्तार, इसका मतलब है कि अगर भारत मान लेते हैं यहाँ पर है तो उसकी भौगोलिक विशेषताएं कुछ और होंगी, अगर भारत यहाँ पर होता तो उसकी भौगोलिक विशेषताएं कुछ और होती, अगर भारत यहाँ पर होता तो उसकी भौगोलिक विशेषताएं कुछ और होती। तो अक्षांशीय वैल्यू हम क्यों देखेंगे, जिससे उसकी भौगोलिक विशेषताओं को हम समझ पाए। जैसे यूरोप का भूगोल अलग है, है ना, ठीक इसी तरह से देखें इंडोनेशिया का भूगोल अलग है, हमारे देश का भूगोल अलग है। तो अक्षांश समझ पाए आप। अक्षांशीय विस्तार का मतलब क्या है कि आप इस मैप को देखिए, है ना, वर्ल्ड के मैप को, हमारा देश जो है यहाँ पर है, ये हमारा प्यारा देश है, और इसके दक्षिण से एक रेखा गुजर रही है, और जो रेखा गुजर रही है इसी का वैल्यू है जीरो डिग्री रेखा। अर्थात हिंदी में बोलें तो यही विषुवत रेखा है, यही भूमध्य रेखा है जो हमने अभी खींचा, और हमारा जो देश है यहाँ पर है। अर्थात हम ये देखेंगे कि भारत का इस सबसे दक्षिणी बिंदु से लेकर यहाँ तक ये भारत का जो अक्षांशीय वैल्यू है ये कौन-कौन सी भौगोलिक विशेषताओं को बताता है। ठीक है, तो आप पहला शब्द समझ पाए होंगे कि भारत का अक्षांशीय विस्तार, अर्थात हम देखने वाले हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कौन-कौन से अक्षांश रेखाएं जाती हैं और उन अक्षांश रेखाओं पर क्या-क्या विशेषता मिलती है और उस विशेषता को हम भारत में खोजने का, देखने का, समझने का प्रयास करेंगे। एक पॉइंट क्लियर हुआ। तो पहला हमने समझा कि अक्षांशीय विस्तार। प्रश्न आएगा दूसरा कि सर ये अक्षांश तो समझ में आ गया, ये रेखाएं हैं जो कि पश्चिम से पूरब की ओर खींची गई हैं विषुवत रेखा के समानांतर। इनसे हम क्या करेंगे, किसी स्थान की भौगोलिक विशेषता को हम समझते हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि यूरोप में अभी क्या पड़ रहा होगा, ठंडी की गर्मी, तो आप कहेंगे कि सर गर्मी पड़ रहा होगा। मैं कहूंगा कितनी गर्मी, क्या भारत इतना? तो आप कहेंगे कि नहीं सर भारत इतनी गर्मी नहीं पड़ेगी ना। मैं आपसे पूछूंगा क्यों नहीं पड़ेगा, उसके पीछे कारण क्या है? तो आप बताते हैं, जिन लोगों को थोड़ा सा Geography की जानकारी है, क्योंकि सर हमारा जो देश है वह विषुवत रेखा के पास में है और विषुवत रेखा के पास वाले क्षेत्रों में गर्मी ज्यादा पड़ती है, और वहीं जो यूरोप है वह विषुवत रेखा, विषुवत रेखा से काफी दूर है, तो वहां पर क्या होगा, गर्मी कम पड़ेगी। अर्थात दोनों का अक्षांशीय वैल्यू क्या हो गया, चेंज हो गया, तो उनकी विशेषताएं क्या हो जाएंगी, चेंज हो जाएंगी। ठीक इसी तरह से अगर हम इस क्षेत्र की बात करें तो इसकी अक्षांशीय वैल्यू बदल गई, इसलिए इसकी विशेषताएं बदल गई। तो हम इस तरह से भारत के अक्षांशीय वैल्यू को लेकर बात करेंगे, उसकी इंपॉर्टेंस को समझने वाले। दूसरा शब्द भी संक्षेप में समझिए, मैं देशांतर रेखाओं पर भी बात कर चुका हूं, उसका भी वीडियो आपको आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसका लिंक, आप उसको भी देख सकते हैं। यहाँ पर संक्षेप में समझ लीजिए। फिर से हम अपनी पृथ्वी को बनाते हैं, मान लेते हैं फिर से ये हमारी पृथ्वी है। अब अभी तक जो मैंने रेखा खींची थी वह पश्चिम से पूरब की ओर क्षैतिज रेखाएं खींची थी। अब मैं क्या करता हूं, फिर से मैं यहां पर इसके सबसे उत्तरी पॉइंट को सबसे दक्षिणी पॉइंट से मिलाकर एक रेखा ऐसे खींच देता हूं। इसने भी क्या किया, पृथ्वी को लगभग दो बराबर भागों में डिवाइड कर दिया। तो यहां पर हमने क्या देखा, नॉर्थ और साउथ। तो यहां पर हम क्या देख सकते हैं, इसने क्या किया, पृथ्वी को जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाकर खींची गई एक जो सीधी रेखा है, यह क्या है, एक देशांतर रेखा है। इसका भी कुछ वैल्यू होगा। अब देखिए इसका जो वैल्यू है ठीक उसी तरह से जीरो डिग्री, यहाँ का भी क्या है, जीरो डिग्री है। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, इससे जैसे जैसे दूर जाएंगे उनका क्या होगा, डिग्री बढ़ता चला जाएगा। जैसे यहाँ से जीरो डिग्री से हम जैसे जैसे नॉर्थ और साउथ की ओर जा रहे थे डिग्री बढ़ रहा था, ठीक इसी तरह से इससे हम जैसे जैसे दूर जाएंगे उनकी डिग्री बढ़ती चली जाएगी। आसान शब्दों में समझिए, आपने अपनी पृथ्वी को के ग्लोब को देखा होगा तो आपको कुछ ऐसी रेखाएं खींची हुई दिखी होंगी, और यह रेखाएं क्या कर रही होंगी, नॉर्थ पोल को साउथ पोल से मिलाकर खींची गई होंगे, और सभी जाकर कहां पर आप जो है कि पोल पर जाकर एक दूसरे से मिल जाते होंगे। तो इस तरह की जो रेखाएं आप देखते हैं ना, यही रेखाएं क्या हैं, देशांतरी रेखाएं। जैसे आप सब लोगों ने संतरा देखा होगा, मौसमी देखा होगा, तो उसकी जो फांक होती है, है ना, उसका जैसे हम छीलते हैं तो उसके फांक का मतलब होता है उसका पूरा जो एक पीस आपको मिलता है कुछ उस रूप में, तो इन्हीं को बोलते हैं देशांतर रेखाएं। अब ये जो देशांतर रेखाएं हैं इनसे क्या पता चलता है, पहले मैं आपको यहाँ पर एक रेखा को हाईलाइट कर देता हूं। ये रहा हमारे जीरो डिग्री देशांतर रेखा, ठीक है, ये रहा जीरो डिग्री देशांतर। जीरो डिग्री देशांतर रेखा के इस तरफ जो भी स्थान होंगे उनको बोलते हैं पूर्वी गोलार्ध के देश, और इसके इधर के जो देश हैं इनको बोलते हैं पश्चिमी गोलार्ध के देश, ठीक है, पश्चिमी गोलार्ध के देश। अब हमें अपने देश की लोकेशन के विषय में जानकारी प्राप्त करना है। हमने अक्षांशीय वैल्यू भी हमें देखना है, देशांतरी वैल्यू देखना है। तो हम ये देखेंगे कि हमारा जो देश है क्या वह कहीं यहाँ पर है या फिर इसके इधर है, क्या हमारा देश यहाँ पर है, क्या हमारा देश यहाँ पर है, या जो मैंने आपको अभी एक छोटा सा इमेज बना दिया वहाँ पर है। ये देशांतरी वैल्यू ही दरअसल हमें बताएगी कि भारत का समय का निर्धारण कैसे होगा। जैसे आपने देखा होगा, हम लोग मैच जब देखते हैं, है ना, वर्ल्ड कप वगैरह देखते हैं, कोई भी मैच देखते हैं ना, सबकी रुचि जो है कि क्रिकेट में नहीं होती, कुछ लोगों की फुटबॉल में होती है।
तो वहां पर अलग समय पर मैच होता है, हमें अलग समय पर, जैसे वहां पर कोई दोपहर में मैच हो रहा है तो हो सकता है हमको वह शाम को देखने को मिले, ऐसा होता है नहीं, लाइव चल रहा होता तब भी। तो दरअसल हम इस टॉपिक के माध्यम से अक्षांशीय और देशांतरी वैल्यू के माध्यम से एक तो हम ज्योग्राफिकल लोकेशन देखेंगे, दूसरा हम समय का निर्धारण कैसे हम लोगों ने किया। जैसे कि आपने सुना होगा कि हमारे यहाँ की जो मानक समय रेखा है उसका कोई देशांतरी वैल्यू है। मैं आगे समझाऊंगा कि मानक समय रेखा क्या होती है, हमारे यहाँ का जो समय है वो साढ़े पाँच घंटे ही आगे क्यों है, ग्रीनविच की रेखा क्या होती है, ये सब चीज़ें हम समझेंगे। यहाँ पर संक्षेप में समझिए कि देशांतर रेखाएं कौन सी रेखाएं होती हैं। देशांतर रेखा जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाकर खींची गई रेखा है उसको हम देशांतरी रेखा बोलते हैं। और इन देशांतरी रेखाओं की एक विशेषता और देखिए, ये सभी देशांतरी जो रेखाएं हैं यह पोल पर जाकर एक दूसरे से मिल जा रही मिल जा रही है ना। और यह जो प्रमुख जीरो डिग्री देशांतर रेखा है यह पृथ्वी को दो हिस्सों में डिवाइड कर दे रही है, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। तो हम देखेंगे कि भारत की स्थिति कहाँ पर है, वो पूर्वी गोलार्ध में, पश्चिमी गोलार्ध में है, या फिर उत्तरी गोलार्ध में है, या फिर दक्षिणी गोलार्ध में। ठीक है, इसको मैं लिख भी देता हूं, ये रहा उत्तरी गोलार्ध, ये रहा आपका दक्षिणी गोलार्ध। देखो बच्चों, मैंने आपसे पहले ही कहा कि जितना मैं लिख रहा हूं, जो मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं, आप उतनी ही चीजें नोट करते चलो। नोट्स तो करो एक बार, फिर आप देखो आपके नोट्स मांगने के लिए लोग कहां कहां से आते हैं। किसी ने दो-दो लाख रुपए देकर कोचिंग किया होगा, उसके पास भी इतना बेहतर नोट्स नहीं होगा, इतनी बेहतर समझ नहीं होगी। बस टॉपिक को समझने के उद्देश्य से आना बैठना, एक एक टॉपिक क्या होगा, एकदम शीशे की तरह पानी की तरह क्लियर हो गया। आई होप अक्षांश और देशांतर शब्द को आप आसान शब्दों में समझ चुके हैं। ठीक है, अब यहां पर आइए, इसको देखिए। यहां पर हम क्या करते हैं, कुछ रेखाओं को हाईलाइट कर लेते हैं, जिससे आपको ये रहा हमारा इक्वेटर। ठीक है, इसको हम जीरो डिग्री देशांतर रेखा बोल सकते हैं। ठीक है, और इसी के समानांतर जो रेखाएं हैं उनको हम क्या बोलेंगे, देशांतर रेखा, सॉरी ये जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, इसके समानांतर जितनी भी रेखाएं होंगी उनको हम अक्षांश रेखाएं बोलेंगे, और उनकी जो भी डिग्री होगी उसके नाम पर उसका नामकरण हमने किया होगा, जैसे 30 डिग्री, 40 डिग्री, 50 डिग्री। ठीक है, ये अक्षांश रेखाएं। अब देखिए, इस अक्षांश रेखा को अगर आपने देख लिया तो देशांतर रेखा को भी देख लीजिए, ऐसे यहां पर, ठीक है, ये रहा हमारा जीरो डिग्री देशांतर रेखा। तो मैंने जैसा कि आपसे कहा था, अक्षांश रेखा हमारे पृथ्वी को दो भागों में डिवाइड कर देता है। अक्षांश, ये जो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा का जो दक्षिण का भाग है, इसके इसके दक्षिण का, इसको हम बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध, और इसको बोलते हैं हम उत्तरी गोलार्ध। अब हम अपने देश को देखें तो हमारा देश कहां पर है? उत्तरी गोलार्ध में। दूसरा, मैंने आपसे कहा था कि जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है ये भी पृथ्वी को दो भागों में, कौन-कौन से, एक तो पूरब और दूसरा पश्चिम में डिवाइड करती है। अब देखिए फिर से हम अपने देश को देखें तो हमारा जो देश है वो कहां पर आ गया? पूर्वी गोलार्ध में आ गया। इसके आसान शब्दों में कहूं तो जो हमारा देश है वह उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है। उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित हम अपने देश के विस्तार को यहाँ से लेकर यहाँ तक यह जो हम दूरी देखेंगे, इसकी विशेषताएं देखेंगे, इसमें हम अक्षांशीय विशेषताओं को देखेंगे। अब देखिए यह जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है इसके पैरेलल बहुत सी रेखाएं खींची गई होंगी। इसका मतलब यह है कि हमारा यह जो देश का पश्चिमी भाग है यहाँ से होकर कोई देशांतर रेखा गुजरती होगी, और ये जो सबसे पूर्वी भाग है वहाँ जो हमारा देश का सबसे पूर्वी भाग है वहाँ से भी कोई देशांतर रेखा गुजरती होगी। तो हमें इसी विशेषता, इसी अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार को समझना है। अब देखिए कुछ लोगों को लगा होगा अरे बाप रे अभी तो टॉपिक भी स्टार्ट नहीं हुआ और गुरुजी ने इतनी कहानी सुना दी। कहानी नहीं है, यही समझ है और इसी चीज को आपको समझना है। जिन ऑफलाइन क्लासेस में आप दो-दो लाख रुपए देकर जाते हैं या आप देने का प्लान कर रहे थे, मत दीजिए, पैसे बचाइए। हाँ, ये जरूर कीजिएगा कि इसी टॉपिक को आप किसी भी अपने दोस्त मित्र से जिसने 2 लाख 4 लाख जितने भी फीस दी होगी ना, उससे बात कीजिएगा इस टॉपिक को देखने के बाद, पूरा कंप्लीट करने के बाद, और कहिएगा कि भैया तुम तो ऑफलाइन क्लास में पढ़ रहे हो, तुम तो ऑनलाइन क्लास में पढ़ रहे हो, ऑफलाइन जो भी पढ़ता हो, कहिएगा मुझे अक्षांश और देशांतरी विस्तार वाले टॉपिक पर आपसे बात करना है। वो आपको बीस, दस, पंद्रह फैक्ट आपको बता के कहेगा टॉपिक खत्म। अब उसको कहना कि एक्सप्लेन करे वो टॉपिक को, उसकी सांसें फूल जाएंगी। वो कहेगा इसमें एक्सप्लेन क्या करना है, अक्षांश ये होता है, देशांतर ये होता है, इतना विस्तार, और फिर आप करना जो आप अभी कर रहे हो आगे करने वाले हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब मैंने आपको कुछ बेसिक चीजें समझा दी हैं, फिर से आप इसको देख लीजिए। यहां पर देख पा रहे होंगे ये रहा इक्वेटर, इक्वेटर के पैरेलल कुछ रेखाएं खींची गई हैं। यहां पर एक रेखा और आप देख लीजिए जिसका हम मैं जिक्र करने वाला हूं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर साढ़े तेईस डिग्री रेखा। ठीक है, एक सेकंड, है ना, ये साढ़े तेईस डिग्री रेखा, ठीक है, इसको हम बोलते हैं हिंदी में कर्क रेखा। अब जैसे उत्तर की ओर साढ़े तेईस डिग्री रेखा खींची गई है, है ना, और कैसे डिग्री बनाया होगा, कोड कैसे बनाया होगा मैंने आपको बताया। ठीक इसी तरह से दक्षिण में भी एक रेखा खींची गई होगी, पहले इसको हाईलाइट कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर एक रेखा है मक, इसको बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, इसको हिंदी में बोलते हैं मकर रेखा, और ये रहा हमारा इक्वेटर। ठीक है, बाकी रेखाओं के विषय में अक्षांश और देशांतर रेखाओं वाला जो वीडियो है उसको देख लीजिए, आपको क्लियर हो जाएगा।
यहाँ पर जो पहला पॉइंट हमने देखा और जिसको हम लोग अभी तक समझ पाए हैं कि अगर हम अपने देश को देखते हैं तो हमारा देश जो है वह कहाँ पर है। भारत की जो स्थिति है, हम अब अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार से जुड़े हुए एक एक पॉइंट्स को लेंगे और एक एक पॉइंट्स को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। तो हमने कहा कि भारत की जो स्थिति है वो क्या पता चलता है कि वह उत्तरी तथा पूर्वी गोलार्ध में है। क्या मैंने इस चीज़ को यहाँ पर प्रूव कर दिया? जी हाँ, आप देखिए इस चीज को हम लोगों ने यहाँ पर प्रूव किया। ये रहा हमारा देश और ये कहाँ पर है, चूंकि इक्वेटर के नॉर्थ में है, उत्तरी गोलार्ध का देश हो गया। और चूंकि यह जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा के पूरब में है तो उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध का देश है। पहला हमारा पॉइंट क्लियर हुआ, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ठीक है, इस चीज को यहाँ पर भी दिखाया गया है। यहाँ पर देख लीजिए इक्वेटर है, अच्छे से दिखाया गया है। ये रहा आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर अर्थात कर्क रेखा। इस पर भी हम बात करेंगे, वो किन किन क्षेत्रों से होकर गुजरती है, उसका क्या वैल्यू है, उसको देखेंगे। एक सेकेंड। अच्छा, अब देखिए यहाँ पर एक अगला जो पॉइंट है वह देखना है, उसको देखने के लिए इसको देखिए, है ना। हमारे क्लास में बच्चों यही होगा, बहुत कुछ समझ के आप जाओगे। हमने ये तो देख लिया जो हमारा देश है वह उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में, और हमारा जो देश है वह किस कॉन्टिनेंट में आता है, एशिया कॉन्टिनेंट। कहोगे गुरुजी ये तो हम बचपन से सुनते आ रहे थे। अब देखो जब हम एशिया की बात करते हैं तो यह जो क्षेत्र है ना, ये वाला पूरा क्षेत्र देखिएगा, ये, ये तुर्की का ये वाला क्षेत्र, यह पूरा क्षेत्र, ये पूरा आप क्षेत्र ले लीजिए, ठीक है, यही क्षेत्र हम देखते हैं। अब जब हम ये क्षेत्र देखते हैं तो हमें ये मैप मिलता है। इसका मतलब है कि अगर हमसे कोई पूछे कि हमारा देश कहाँ पर है तो हम बताते हैं उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में। और उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध बताते हुए हमने दो चीजें क्लियर कर दिया। पहला कि हमारा जो देश है वो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के उत्तर में है। दूसरा हमने कर दिया जीरो डिग्री देशांतर रेखा के पूर्व में। अब देखिए हमारा जो देश है वह किसमें आता है, एशिया कॉन्टिनेंट। एशिया कॉन्टिनेंट के किस हिस्से में आता है, वो आता है साउथ एशिया, ठीक है, साउथ एशिया वाले क्षेत्र में। इसका मतलब है कि एशिया को भी हमने रीजनल भागों में, कई भागों में डिवाइड किया है। ये हमारा साउथ ईस्ट एशिया है, इसी को बोल, इसको बोलते हैं साउथ ईस्ट एशिया। अब देखिए ये जो मैं आपको मैप दिखा रहा हूँ, जितना ध्यान से देख सकते हो देख लीजिए, आगे सब चीजें जुड़ेंगे। आगे जब मैं आपसे कहूँ कि मैं बात कर रहा हूँ ईस्ट एशिया की, आपका एकदम दिमाग में इमेज क्लियर हो जाना चाहिए, अच्छा किस क्षेत्र की बात कर रहे हैं। नॉर्थ एशिया शब्द यूज करूं, सेंट्रल एशिया शब्द यूज करूं, साउथ वेस्ट एशिया शब्द यूज करूं, ये दिमाग में आपके क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर अभी जो हमने समझा कि हमारा जो देश है वह किस में आता है, वह दक्षिणी एशिया में आता है। तो देखिए भारत एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में स्थित देश है। क्या यह भी क्लियर हो गया? अब बताओ जब इस तरह से मैं हर पॉइंट क्लियर करूंगा तो क्या आपको नहीं लगता कि एक एक चीज एकदम दिमाग में क्लियर होगी? अगले पॉइंट्स पर बढ़ते हैं।
ठीक है, अब देखिए अगला जो पॉइंट्स है, भारतीय उपमहाद्वीप का, चूंकि हम अपने देश के विषय में बात करते हैं तो भारत जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। अब एक नया शब्द आ गया, तो जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि कोई नया शब्द आएगा मैं उसको समझाऊंगा। एक शब्द समझिए उपमहाद्वीप, है ना, उपमहाद्वीप। उपमहाद्वीप का मतलब है कि जो महाद्वीप से छोटा है। महाद्वीप क्या है? स्थल का बड़ा भाग। तो अगर हम देखें तो ये पूरा जो क्षेत्र है ये क्या है? उपमहाद्वीप है। इस पूरे क्षेत्र को इतना बड़ा आकार है, इसको आ, हम जो है कि अगर चाहें तो महाद्वीप भी हम इसको बोल सकते हैं, है ना। जैसे ऑस्ट्रेलिया है, एक महाद्वीप है, स्थल का बड़े रूप को हम क्या बोलते हैं? महाद्वीप बोलते हैं। तो ये जो पूरा क्षेत्र है इसको बोला जाता है उपमहाद्वीप, बड़ा आकार, ठीक है। तो भारत जो है भारतीय उपमहाद्वीप का, अर्थात ये जो पूरा क्षेत्र है इसका नामकरण हमारे देश के नाम के आधार पर ही हुआ है। क्यों? क्योंकि इस क्षेत्र का सबसे बड़ा देश हमारा देश भारत है ना। तो भारत जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। भारतीय उपमहाद्वीप में दक्षिण एशिया के जो देश आते हैं उनका नाम आपको दिख रहा है, मैप भी दिख रहा है। और आपने एक और शब्द अभी मैंने आपको बताया, दक्षिण एशिया। तो दक्षिण एशिया में कितने देश आते हैं? आठ देश आते हैं। कौन से देश आते हैं उनका भी नाम लिखा हुआ है। ये शब्द आपने पहले भी सुने होंगे, लेकिन हो सकता है आपने मैप के माध्यम से ना देखा हो, और देखा था तो बहुत अच्छा किया था। यहां पर जो आपको टास्क है कि आप सब लोगों को, है ना, मम्मी पापा की कसम तो मैं नहीं दूंगा, है ना, आपको उनकी कसम है, है ना, जिनके लिए आपने कुछ सपने सजोए हैं, वो कोई भी हो सकता है। तो आप क्या कीजिएगा, आज ही एटलस ले लीजिएगा, नहीं है तो तुरंत ले लीजिएगा, है ना। और मैं बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि नहीं आपको नया ही लेना चाहिए, पुराना भी मिल जाए, लेकिन हाँ जो आपकी तैयारी तक आपके साथ रहे। ऐसा ना हो कि आप किसी की चीज़ लेकर आएं और आप उस पर काम करें और आपकी चीज़ आपसे कोई लेकर चला जाए, दुख होगा ना। तो इसी तरह से एटलस ले लीजिए, और एटलस ले लीजिए तो इन शब्दों को अब जो है कि क्या करेंगे, आप देखते रहेंगे। तो दो चीज़ें क्लियर हो गई। पहला है भारत उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित देश है। अगला हमने बताया भारत दक्षिण एशिया में आता है, और भारतीय उपमहाद्वीप में दक्षिण एशिया जो हम शब्द यूज करते हैं उसमें कौन-कौन से देश आते हैं ये हमने आपको बता दिया, दिखा दिया। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट। अब जो हमारा देश है, जो कि हम इसको मैप के माध्यम से देखें तो हमारे देश का जो टोटल विस्तार है, क्षेत्रफल, है ना, वह है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अब कुछ लोग कहेंगे सर ये कैसे याद होगा, तो मुझे पता है बच्चे आपने बहुत लोगों के नंबर याद किए हुए हैं, तो ये भी नंबर ना समझ के ये तो आपके इमोशन का पार्ट होना चाहिए। आप सब लोग राष्ट्रवादी हो, नहीं हो तो इतना तो राष्ट्रवादी जरूर होना चाहिए कि हमें अपने देश की बेहतर जानकारी है। तो जो भारत का क्षेत्रफल है वह बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है।
जो कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का बहुत छोटा सा हिस्सा है, 2.42%, राइट। अब इतने छोटे से हिस्से पर, जैसा कि आपको पता है, अगर आप अभी अप्रैल का समय चल रहा है तो आप देखेंगे तो कई जगहों पर आपको लिखा मिलेगा कि भारत अब क्या है, अभी विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या के मामले में दूसरे स्थान पर आता है। लेकिन बस कुछ ही दिन में ऑफिशियली ये डेटा चेंज होगा। हम लोग लिखेंगे कि भारत का जो क्षेत्रीय विस्तार है वह, या जो है कि क्षेत्रफल है वह बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो विश्व के कुल भूभाग का लगभग दो दशमलव चार दो परसेंट जो है कि हिस्सा धारित करता है, जहां पर विश्व की अभी तो दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या रह रही है, लेकिन कुछ महीनों में लिखेंगे कि विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है। तो हमें पता चल गया कि जो हमारा क्षेत्रफल है, अर्थात ये जो पूरा देश आप देख रहे हैं, इसमें ध्यान दीजिएगा, ये हमारा जो अंडमान निकोबार वाला भाग है और जो हमारा लक्षद्वीप वाला भाग है, ये भी शामिल है। तो भारत का टोटल जो क्षेत्रफल है इतना है, ठीक है। अगला पॉइंट देख लेते हैं। भारत इतने क्षेत्रफल के साथ दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है। अब वही फैक्ट्स हैं जो अभी तक आप देखते आए थे, लेकिन हम उसको, उन फैक्ट्स को थोड़ा सा क्या करेंगे, कॉन्सेप्चुअलाइज करेंगे, कॉन्सेप्ट से जोड़ेंगे, ठीक है। और जो फैक्ट्स आप बचपन से याद करते हैं उन पे हम तेजी से बढ़ जाएंगे, लेकिन फैक्ट्स वो भी आप तक जाने जरूरी है, ठीक है। अब हम कहते हैं कि सातवां हम सबसे बड़े देश हैं। अब प्रश्न आएगा कि आखिर भारत से बड़े और कौन-कौन से देश हैं। ये भी जीके का प्रश्न है और जीके का आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है। तो भारत से बड़े जो देश हैं, रूस, कनाडा, चीन, यूएसए, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया। आगे बढ़ते हैं। भारत की जो मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार, अब देखो हमने ये अभी अपने देश के विषय में दो चार आपको सिंपल से फैक्ट्स और जानकारी दी। अब हम उन शब्दों का यूज करेंगे जो अभी हमने आपको स्टार्टिंग में समझाए थे। अब यहाँ पर लिखा है भारत की मुख्य भूमि। मुख्य भूमि का मतलब क्या है, यह वाला भाग। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे आप एक आपसे कोई कहता है कि भैया आपका घर कहाँ पर है, तो आप का क्या बताते हो, जो बड़ा सा घर जहां पर आप रहते हो, जहां पर आपको खाना पीना मिलता है, जहां पर सब लोग परिवार के सदस्य रहते हैं। उसके अलावा आपकी जमीन का कोई छोटा सा हिस्सा कहीं और भी हो सकता है जहां पर आप जो है कि बस ऐसे ही कभी कभार उठने बैठने के लिए जाते होंगे, या आपने कभी पशु पालने के लिए एक आध जगह छोटी सी रख रखी होगी। तो इसी तरह से यह जो हम एरिया देख पा रहे हैं, यह जो पूरा स्थलीय भाग है, इसका कह रहा है कि भारत की मुख्य भूमि, तो ये वाला मुख्य भूमि होगी, और मुख्य भूमि का सबसे उत्तरी हिस्सा ये हुआ और दक्षिणी हिस्सा ये हुआ। तो यहाँ कह रहा है भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री 4 मिनट, यहाँ पर लिख लीजिए 8 डिग्री, एक सेकंड दीजिएगा, ठीक है, एट डिग्री फोर मिनट उत्तरी अक्षांश। ध्यान देना यहाँ पर, यहाँ पर क्या एट डिग्री फोर मिनट जो है कि उत्तरी अक्षांश। अच्छा, उत्तरी अक्षांश नॉर्थ लिखना क्यों जरूरी है भैया? ये इसलिए जरूरी है क्योंकि इक्वेटर कहाँ से गुजरता है, इसके दक्षिण से गुजरता है। अगर हम ये लिख दें कि एट डिग्री भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है और उसका जो सबसे दक्षिणी भाग है, स्थलीय भाग का, मुख्य स्थलीय भाग का जो सबसे दक्षिणी भाग है यही तो है, ठीक है, तो वह कहाँ पर है, एट डिग्री फोर मिनट में। लेकिन अगर हम नॉर्थ नहीं लिखते हैं तो ये कंफर्म नहीं होगा कि आखिर आठ, आठ डिग्री चार मिनट कहाँ, उत्तर वाला या दक्षिण वाला, तो जरूर लिखिएगा एट डिग्री फोर मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर यहां पर आएंगे जो सबसे उत्तरी भाग है स्थलीय भाग का, वह है सैंतीस डिग्री छह मिनट। कितना? सैंतीस डिग्री छह मिनट, ठीक है, यहां पर लिख लीजिए एट डिग्री फोर मिनट। यहां से लेकर यहां तक ये हमारा अक्षांशीय विस्तार है। इसका मतलब यह है कि ये जो सबसे दक्षिणी भाग है, यहां से जो रेखा गुजरती है वह कौन सी रेखा है, आठ डिग्री चार मिनट की, ठीक है। तो आसान शब्दों में याद रखने के लिए आप याद कर सकते हैं कि ठीक है भाई, हम इसको आसान शब्दों में कहेंगे कि आठ डिग्री अक्षांश रेखा हमारे दक्षिणी भाग के समीप से गुजरता है, ठीक है। दूसरा, यहां पर जो सबसे उत्तर की ओर जो रेखा गुजरेगी अक्षांश रेखा, अक्षांश रेखा जैसे ऐसे खींची गई होंगी, है ना, क्योंकि इधर क्या है, इक्वेटर है, इक्वेटर के पास इधर मान लो चार डिग्री रेखा और ये आपकी आठ डिग्री रेखा है ना, तो यहां पर जो रेखा खींची गई होगी वह कौन सी होगी, थर्टी सेवन डिग्री रेखा, ठीक है, यहां पर खींची गई होगी। तो यहां से लेकर यहां तक, है ना, ध्यान दीजिएगा एक सेकंड, अक्षांश रेखाएं चूंकि हमें खींचनी, तो यहां से लेकर यहां तक ये जो अक्षांशीय वैल्यू है उसी को यहां पर बताया गया। तो भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच में आपको देखने को मिलेगा। अगला पॉइंट देख लेते हैं, इसी से जुड़ा होगा। अब हम जब उत्तरी और दक्षिणी पॉइंट की बात करते हैं तो स्वाभाविक है स्थल, तो स्थल का कोई ना कोई उसका नामकरण जरूर होगा। तो यहां पर जो जहां से आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश रेखा गुजर रही है, यह स्थान कौन सा है, कन्याकुमारी। अच्छा, जहां से आपने अभी कुछ समय पहले देखा था भारत जोड़ो यात्रा प्रारंभ हुई थी, ठीक है। अच्छा, जो सबसे उत्तरी पॉइंट है वह कौन सा है, इंदिरा कोल। कहां पर, यहां पर इंदिरा कोल। तो अगर हमसे कोई पूछ ले आठ डिग्री चार मिनट पर कौन सा स्थान, भारत का कौन सा स्थान है, कन्याकुमारी। सबसे उत्तर सैंतीस डिग्री छह मिनट पर कौन सा, इस अक्षांश पर कौन सा स्थान है, वह है हमारा इंदिरा कोल। इंदिरा कोल क्या है, सबसे भारत का, भारत के स्थलीय भाग का सबसे उत्तरी पॉइंट। क्योंकि देखो इधर तो कोई द्वीप है नहीं, तो यही क्या होगा हमारे पास, चूंकि जो द्वीप है वह इधर है, तो अभी हम ये जो दक्षिणी सबसे दक्षिणतम बिंदु है यह तो चेंज होगा, उत्तरी बिंदु चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या लिखा रहेगा कि भारत का ये सबसे उत्तरी भाग है, ठीक है, कहां पर, सैंतीस डिग्री छह मिनट पर। मुख्य स्थलीय भाग पूर्णतः क्या है, उत्तरी गोलार्ध में। इससे ये देखो, हमने जब यहाँ पर लिख दिया कि हमारा 8 डिग्री 4 मिनट हो गया, ये हमने लिख दिया सैंतीस डिग्री है ना 6 मिनट हो गया, तो इससे ये पता चलता है कि भैया हमारा जो स्थलीय भाग है ये इसी के बीच में, और इक्वेटर क्या वहां से दक्षिण से वो होकर गुजरा है, तो दक्षिण से होकर गुजरा है तो पूरा हमारा जो देश का विस्तार है वो पूरी तरह से उत्तरी गोलार्ध में है। इसका मतलब अगर कभी स्टेटमेंट के रूप में पूछ लिया जाए कि भारत का स्थलीय विस्तार या मुख्य भूमि का स्थलीय विस्तार कुछ मात्रा में, कुछ अमाउंट में दक्षिणी गोलार्ध में भी है, तो कहिएगा बिल्कुल भी नहीं, पूरी तरह से हमारा जो देश है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में, क्योंकि पश्चिम में भी हमारे देश का कोई हिस्सा नहीं है। आगे बढ़ते हैं, भारत का सबसे दक्षिणी भाग। अच्छा देखिए, कई लोगों का सुझाव था कि सर आ, ना जो है कि पॉइंट्स आप जैसे आ, बहुत से बच्चे आप में से ऐसे हैं जो मुझसे ऑफलाइन में पढ़ चुके हैं, जैसे आपको पता है मैं mukherjee nagar के कई कोचिंग संस्थानों में पढ़ा चुका हूँ, प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों का फैकल्टी रहा हूँ, तो वहाँ पर हम लोग लिख कर पढ़ाते हैं। अब दिक्कत क्या है, अगर मैं उसको यहाँ पर लिखूंगा तो समय लगेगा, इसलिए मैं एक एक पॉइंट रख रहा हूँ, उसको समझाते हुए चल रहा हूँ। लिखने का समय सिर्फ मैं बचा रहा हूँ, समझाने में कोई समय नहीं बचाया जाएगा, उसमें कोई कटौती नहीं की जाएगी, ठीक है। चल तो देखिए क्या लिखा, भारत का जो सबसे दक्षिणी भाग है। अब देखिए हमने अभी तक जब भी दक्षिणी और उत्तरी भाग की बात की, मुख्य स्थलीय शब्द हमने जोड़ा था, लेकिन अगर हमसे कोई पूछे भारत का सबसे दक्षिणी भाग, तो स्वाभाविक है यह हमारा स्थलीय भाग का दक्षिणतम बिंदु था, लेकिन इससे जब हम पूरब की ओर आएंगे तो हमें पता चलेगा कि भैया ये अंडमान निकोबार वाला भी तो हमारा ही देश का हिस्सा है, ये तो द्वीपीय भाग भी हमारा है। और अगर आप देखें तो यहाँ से एक सीधी रेखा ऐसे खींच दीजिए, है ना, और ये और उत्तर से, रुकिए मैं इसको सीधा करने का प्रयास करता हूँ, ये थोड़ा सा ना बहुत नीचे है इसलिए वहां तक पहुंच नहीं पाता। हाँ खैर चल ये मान लीजिए। अब देखिए हमने एक रेखा जो इसके समानांतर खींचने का प्रयास किया, हमें पता चला कि हमारा जो एक द्वीप है ना ये इसके भी दक्षिण में है, इसके भी यह जो 8 डिग्री 4 मिनट अक्षांशीय रेखा है इसके भी दक्षिण में है। इससे हमें ये पता चलता है कि भैया हमारे देश का जो सबसे दक्षिणी भाग है वह यहाँ पर नहीं है, यह स्थलीय भाग का दक्षिणी पॉइंट है। लेकिन अगर हमारे देश का दक्षिण पॉइंट पूछा जाए तो आप किसको बताएंगे, जो सबसे दक्षिण में, क्योंकि ये भी तो है। अगर आपसे कोई पूछे कि हमारे देश का इस मुख्य स्थलीय भाग का दक्षिणतम बिंदु, ये बताइएगा। लेकिन कोई आपसे पूछे कि हमारे देश का दक्षिणतम बिंदु, तो हमारा देश का ये भी तो हिस्सा है, हम ये किसी को दे तो नहीं देंगे ना, तो ये है हमारा।
ये कौन सा स्थान है? यह है आपका इंदिरा पॉइंट। अच्छा, इंदिरा पॉइंट है और इसका भी तो कुछ अक्षांश होगा, क्यों नहीं होगा? देखिए जब यहां से इक्वेटर गुजर रहा है तो ये इक्वेटर के थोड़े करीब में है इसके तुलना में, लेकिन इसका भी तो अक्षांशीय वैल्यू होगा ना, बिल्कुल है। कितना है? Six degree four minute, six degree four minute. इसका मतलब है कि यहां और इसके में अंतर कितना हो गया, लगभग दो डिग्री अक्षांश का अंतर, है ना। यह वाला जो भाग था ये कितने पर है, एट डिग्री फोर मिनट, ये कितने पर है, सिक्स डिग्री फोर मिनट, दो अक्षांश का अंतर आ गया, ठीक है। तो वही चीज लिखा हुआ है कि भारत का जो सबसे दक्षिणी भाग है वो अंडमान निकोबार, तो यह आपका अंडमान, ये पूरा जो द्वीपीय भाग है इसको हम बोलते हैं अंडमान निकोबार। एटलस तो जरूर देख लो अगर खरीद लिया हो तो, है ना। और उसी में जो अंडमान निकोबार है तो आपको पता है उत्तरी द्वीप के समूह को हम अंडमान और नीचे वाले समूह को हम बोलते हैं निकोबार द्वीप समूह, है ना। आप देख लीजिए एटलस है आपके पास, कोई गलत जानकारी तो नहीं पहुंच रही, ठीक है। तो जब हम निकोबार द्वीप देखेंगे तो उसमें कई द्वीप हैं, उसका एक दो दक्षिणी द्वीप है उसका नाम है ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार। और ग्रेट निकोबार में एक स्थान है सबसे जो दक्षिण की ओर है उसको बोला गया है इंदिरा पॉइंट। तो यही चीज यहां पर लिखा है कि भारत के सबसे दक्षिणी भाग का जो, जो लोकेशन है वो कौन सा है, इंदिरा पॉइंट है, जो कितने डिग्री अक्षांश पर है, सिक्स डिग्री फोर मिनट उत्तरी अक्षांश, ठीक है। यहाँ पर भी हमें क्या करना है, उत्तरी अक्षांश जरूर लिखना है। जब भी हम अक्षांश लिखें तो उत्तरी और दक्षिणी जरूर मेंशन करना होता है, और जब हम देशांतर लिखें तो उसके साथ हमें पूर्व और पश्चिम शब्द जरूर जोड़ने होते हैं, नहीं तो बात अधूरी रह जाएगी। इसीलिए मैं कह रहा हूँ अक्षांश और देशांतर रेखाओं वाला जो टॉपिक है मैं पढ़ा चुका हूँ। क्योंकि मैंने जो स्ट्रेटजी प्लान की है आपके लिए कि मैं एक तरफ से एक एक चीज़ को आप जोड़ते हुए आगे जब बढ़ूंगा तो देखिएगा, चाहे Indian Geography हो, वर्ल्ड Geography हो, इन्वायरमेंट वाला सेगमेंट हो, करंट अफेयर्स के टॉपिक हो, या आने वाले समय में पॉलिटी का सेगमेंट हो, इतने टॉपिक आपके क्लियर होंगे ना कि आप उन टॉपिक्स में कभी भी आप किसी से अपने आप को कमज़ोर नहीं समझेंगे। मेरा उद्देश्य है आपको सबसे सुपीरियर स्टूडेंट बनाना, और क्यों बनाना, क्योंकि मुझे आपका रिजल्ट चाहिए। इस प्लेटफॉर्म का नाम ही क्या है, Result Mitra. तो हमारी और आपकी मित्रता प्रारंभ हो चुकी है। अब देखते हैं आप अपनी मित्रता कैसे निभाते हैं। कुछ नहीं करना है, है ना, घबराओ मत, पैसे नहीं मांग रहे हैं, मित्रता निभाइए अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो को पहुंचा के। अगर आपको क्लास में क्वालिटी दिखे तो पहुंचा ही दीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो हमने यहां तक पॉइंट देखे, अगले पॉइंट पर आ जाते हैं। ये जो हमारा इंदिरा पॉइंट है, कई बार अगर आप किताबों में देखेंगे तो इसके कुछ और नाम भी बताए जाते हैं, जैसे पिग्मेलियन पॉइंट भी इसको एक नाम दे दिया जाता है, पार्सन पॉइंट भी नाम दिया जाता है। तो अगर कोई पूछे भैया ये पिग्मेलियन पॉइंट क्या है, तो तनाव में मत आइएगा, पता नहीं क्या है, कुछ नहीं, इंदिरा पॉइंट का दूसरा नाम है। पार्सन पॉइंट पूछे कहिएगा इंदिरा पॉइंट कहां पर है, सिक्स डिग्री फोर सिक्स डिग्री फोर मिनट उत्तरी अक्षांश पर है, ग्रेट निकोबार में है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के का ही वह हिस्सा है। आगे बढ़ते हैं। भारत का जो, जो है कि द्वीपीय विस्तार पूर्णतः उत्तरी गोलार्ध में, यहाँ पर द्वीपक्षी <laughs> लिख गया है, गलत है ना, टाइपिंग एरर है ना। तो अगर हम भारत का द्वीपीय विस्तार देखें, द्वीपीय मतलब द्वीपों का जो विस्तार है वो भी पूर्ण उत्तरी गोलार्ध में, अर्थात जो ये हमारा सबसे दक्षिणी पॉइंट है इसका भी वैल्यू कितना आया, सिक्स डिग्री फोर मिनट उत्तरी अक्षांश, है ना, यही तो आया। इसका मतलब है कि इक्वेटर इसके भी कहीं दक्षिण से जाता होगा। तो इससे क्या पता चला कि भैया हमारे देश का जो द्वीपीय भाग है ना उसका भी कोई भी हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध में नहीं। क्लियर? तो अगर आपसे कोई भी स्टेटमेंट पूछ लिया जाए कि स्थलीय भाग, भारत का स्थलीय भाग मुख्य रूप से उत्तरी गोलार्ध में है, लेकिन भारत का कुछ द्वीपीय हिस्सा दक्षिणी गोलार्ध का हिस्सा है, कहिएगा ना बाबा ना, बिल्कुल भी ना, है ना। इक्वेटर कहाँ से, बहुत दक्षिण की ओर से जाता है। आगे बढ़ते हैं। इंदिरा पॉइंट विषुवत रेखा से 876 किलोमीटर की दूरी पर। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि भैया विषुवत रेखा कह रहे हो कि इसके दक्षिण से जाती है, तो कितनी दक्षिण में जाती है उसका किलोमीटर आप बता सकते हैं, ठीक है। इंदिरा पॉइंट समुद्र तट की जो लंबाई है लगभग आधा किलोमीटर। अब देखो इसका क्या मतलब है, यहां पर देखिएगा, ये रहा सबसे दक्षिणी पॉइंट इंदिरा पॉइंट, है ना, यहाँ पर मिलेगा आपको इंदिरा पॉइंट। तो इंदिरा पॉइंट चूंकि एक सबसे दक्षिणी स्थान है, जैसे कुछ लोग कन्याकुमारी गए होंगे, है ना, और जब कन्याकुमारी आप आते हो तो देखते हो समुद्र की ओर निकला हुआ स्थलीय भाग है। ठीक इसी तरह से जब आप यहाँ पर आएंगे तो ये जो इंदिरा पॉइंट है ना, बहुत बड़ा द्वीप नहीं है, है ना, ग्रेट निकोबार का एक दक्षिणी भाग है, तो इसका जो समुद्र तट है वो छोटा सा ही है, ठीक है। इंदिरा पॉइंट सुमात्रा से, अब देखिए यहाँ पर आएंगे तो ये देखिए ये रहा इंडोनेशिया, और इंडोनेशिया का यह जो द्वीप है ना, ये रहा सुमात्रा, इसका क्या नाम है, सुमात्रा, ठीक है, नोट कर लीजिए। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इंदिरा पॉइंट सुमात्रा से लगभग 150 किलोमीटर की दूरी पर। इसका मतलब यह है कि जो इंडोनेशिया का एक द्वीपीय भाग है सुमात्रा, उसका यह उत्तरी पॉइंट है। तो कोई व्यक्ति अगर सुमात्रा के सबसे उत्तरी पॉइंट से उत्तर की ओर चलने चलते हुए आगे बढ़े तो वह लगभग 150 किलोमीटर की दूरी तय करके वह हमारे देश के सबसे दक्षिणी भाग जिसका नाम है इंदिरा पॉइंट, वहां तक पहुंच सकता है, ठीक है। इसका जो देशांतरी विस्तार है वह तिरानवे डिग्री लगभग 48 मिनट है। अर्थात अब देखो, जैसे कि हमको पता है कि भाई देशांतर रेखाएं ऐसे खींची गई होती हैं, है ना, तो यहाँ पर ये रहा अंडमान निकोबार का ये हमारे इंदिरा पॉइंट, ये मिल गया। तो यहाँ पर भी तो इसका भी तो कुछ देशांतरी विस्तार होगा। जैसे आपसे अगर मैं पूछ लूं कि आपके जिले का देशांतरी विस्तार क्या है, अब कुछ लोग कहेंगे सर हमने तो सोचा ही नहीं था। सोचो मत, गूगल कर लो कि आपके देश का या आपके पास जो किताब है जीके की जानकारी वाली, उसमें देख लीजिए, आपके जिले का भी देशांतर विस्तार होगा, सबके अलग अलग होगा। आप कमेंट में बता सकते हैं आप किस जिले से हैं, किस देशांतर पर हैं। मुझे अच्छा लगेगा, मुझे ये भी पता चल पाएगा कि कहाँ कहाँ के लोग इस अभियान का हिस्सा बने हैं, अर्थात किनको अपने रिजल्ट से प्यार है, कौन-कौन लोग इस अभियान के माध्यम से अपना रिजल्ट सिक्योर करना चाहते हैं, कौन-कौन वो लोग हैं जिनको लगता है कि सर हम mukherjee nagar तो नहीं जा पाए, 2 लाख रुपए तो हमारे पास फी नहीं है, लेकिन अगर आप अच्छे से पढ़ा दो तो हम रिजल्ट अपना जरूर ले आएंगे। आप अपना रिजल्ट लाओ, घर पे रहो, कहीं कुछ आने जाने की ज़रूरत नहीं है। फीलिंग बिल्कुल ऑफलाइन वाली होगी, कोई जल्दीबाजी नहीं होगी, शानदार तरीके से पढ़ते। तो ज़िले का नाम आप बता सकते हैं। हाँ, इससे भी तो पता चल जाएगा कि अगर मैं कभी आपके ज़िले की तरफ आऊँ तो मुझे किससे संपर्क करना है, किससे मिलना है, ठीक है। हाँ, ये दूसरी बात है कि अगर आप चाहेंगे कि नहीं गुरुजी हम नहीं मिलेंगे, है ना, खर्चा आप करवाओगे, नहीं खर्चा करवाने नहीं आऊँगा, बस ऐसे मिलने आ जाऊँगा, तो अगर आप चाहोगे तो मिल लेंगे, नहीं तो कोई बात नहीं, ज़बरदस्ती की बात थोड़ी है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर हमसे कोई पूछ ले कि भैया सोमात जो है कि अंडमान निकोबार से अगर हमें इंडोनेशिया जाना है तो हम किस द्वीप पर सबसे पहले जा सकते हैं, तो आप कहना कि जो द्वीप इंदिरा पॉइंट से सबसे पास में कौन सा है, सुमात्रा। तो हम 150 किलोमीटर की दूरी तय करके हम सुमात्रा पहुंच सकते हैं, और सुमात्रा के द्वीप पर आ गए हैं तो बाकी द्वीपों पर भी हम पहुंच जाएंगे, ठीक है। अच्छा, एक चीज और यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर एक लाइन दिखाई गई है और यह जो लाइन है यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहा नीली वाली, स्टेट ऑफ मलक्का। अब स्टेट ऑफ मलक्का आप देख पा रहे हैं सुमात्रा के नॉर्थ से होकर गुजर रहा है। ये जो मलक्का जल संधि, जल संधि क्या मतलब क्या होता है, दो जो ऐसा जलीय क्षेत्र जो क्या करता है, दो जलीय क्षेत्रों को जोड़ता है। यहाँ पर देखो, ये आपका अंडमान सागर है और यहाँ पर है दक्षिणी चीन सागर, है ना, लिखा हुआ साउथ चाइना सी। अब इन दोनों को जोड़ने वाला एक पतला जलीय रास्ता है, इसी जलीय भाग को हिंदी में बोलते हैं स्टेट जल संधि। जल संधि क्या कर रहा है, इस जल को इससे संधि कर रहा है, जोड़ रहा है। और अलग किसको कर रहा है, देखो यहां पर एक द्वीप है, यहां पर भी एक द्वीप है। पॉइंट जो है हमें जो ध्यान देना वही है कि जो स्टेट ऑफ मलक्का है वह हमारा जो इंदिरा पॉइंट है उसके समीप से होकर गुजरता है। चाइना बहुत कूदता है ना, आपको लगता है कि चाइना इतना पावरफुल है, क्या है कैसे है। अब ये जो चाइना है अगर ये ज़्यादा भारत को परेशान करे और भारत ये ठान ले कि तुमको हम बताते हैं, तुम्हारा दिमाग हो गया है खराब। चाइना के पास वास्तव में पैसा भी बहुत ज़्यादा है, मनी है, इसके पास कैपिटल है, इसका डिफेंस पावर भी बहुत ज़्यादा है और इसके पास कोल भी है, लेकिन जो इसके पास नहीं है वह क्या है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, है ना, इसके पास नहीं है। ये क्या करता है, इधर से यह जो हमारा वही द, ये जो हमारा अभी मैंने बताया दक्षिण पश्चिम एशिया, याद आया आपको? मैं दक्षिण पश्चिम एशिया का मैंने मैप दिखाया था, जो गल्फ कंट्री, वहां से क्या करता है, ये तेल लेकर आता है और यहां से लाकर ये तेल की आवश्यकता पूरी करता है। भारत क्या करे, इसके आपको पता है इंडोनेशिया के दक्षिण की ओर जाओगे, थोड़ा सा पूरब की ओर जाएंगे तो आपको ऑस्ट्रेलिया मिल जाएगा। तो एक संगठन बना है जिसका नाम है क्वाड, है ना। क्वाड में क्या है, चार देश हैं। कौन कौन से? पहला हमारा देश, दूसरा यूएसए, तीसरा है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, चौथा है जापान। अब जब क्या हो, मान लेते हैं कि चाइना खूब कूद फांद करे, उसको लगेगा कि मैं कुछ भी कर सकता हूं। भारत कहे अभी बताते हैं तुम क्या क्या कर सकते हो। ये जो मलक्का जल संधि का रास्ता है ना, चूंकि ये हमारे करीब में है, भारत अपनी नेवी को मजबूत कर दे और ऑस्ट्रेलिया से कहे तुम भी देखते रहना। अब यूएसए से कहे कि तुम अपना जो है, आपको पता है जो यूएसए की नेवी है वो दुनिया की सबसे बेहतरीन नेवी में से मानी जाती है और उसकी नेवी का एक बड़ा हिस्सा ये जो साउथ चाइना सी से लगे हुए देश हैं यहाँ पर हमेशा तैनात रहती है, क्योंकि यूएसए ने क्या किया है, कुछ देशों को वादा कर रखा है कि हम तुम्हारी रक्षा करेंगे। उसमें से एक देश फिलीपींस भी है, एक देश ताइवान भी है, बहुत से देश हैं, है ना। अब यहाँ पर यूएसए कहे कि हमने अपनी नेवी मजबूत कर दी, इधर जो है कि जापान है, इसने कहा कि हम अपनी नेवी को थोड़ा सा दक्षिण की ओर भेज देते हैं। अब बताओ, अब जब इसको क्या होगा, अगर चाइना को हम तेल ना पहुंचने दें तो क्या हो जाएगा, इसका कचूमर निकल जाएगा। अब आपको समझ में आ रहा होगा, अरे अंडमान निकोबार मतलब इसका इंपॉर्टेंस बहुत, जी हाँ, यह हमारे देश का जो भाग है ये ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो अल्टीमेट है ही है। यहां पर जब आप जाओगे तो इसकी भौगोलिक विशेषताएं तो आपको बहुत शानदार मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन इसका जो वैल्यू है, इसका जो इंपॉर्टेंस है, यूएसए वाले कहते हैं कि भैया ये आपको जो द्वीप मिल गया है ना, यह क्या करेगा, चाइना के दांत तोड़ने का काम करेगा। ड्रैगन है ना, ड्रैगन को रोकने के लिए मलक्का जल संधि पर क्वाड के माध्यम से भारत क्या कर सकता है, अपनी पकड़ को मजबूत कर सकता है। इसीलिए तो भले ही भारत से किसी देश की नाराजगी हो जाए, लेकिन जैसे ही चाइना की बात आती है तुरंत सभी देश भारत के पास आ जाते हैं कि तुम ही हो भैया, रोक सकते हो। क्यों? क्योंकि पूरा इंडियन ओशन पर चाइना की जो निर्भरता है वो भारत उसको कंट्रोल करता है।
और ये कंट्रोल तब तक करता रहेगा जब तक भारत की नेवी मजबूत है, भारत का एयरफोर्स मजबूत है, भारत के बायलेटरल जो है कि ट्रीटी कई देशों से हो रखी है। आई होप आप इस चीज को थोड़ा सा जोड़ेंगे। मेरी क्लास में यही चीज होगा, आपको हर चीज मैं जोड़ कर बताऊंगा। मेरी क्लास जब आप करोगे तो सिर्फ आप Geography नहीं समझोगे, Geography के साथ साथ आप देखना इन क्लासेस के माध्यम से आपका आईआर में इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, करंट अफेयर्स में आप अच्छा करने लगो। चलिए एक एक करके देखते हैं, है ना। अब आगे के पॉइंट पर बढ़ जाते हैं। अगला पॉइंट क्या है कि भारत के मुख्य स्थलीय भाग का जो अक्षांशीय विस्तार है, हमने क्या बताया कि भैया सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर कितने तक, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच में है। इसका मतलब यह हुआ कि भारत का जो टोटल अक्षांशीय वैल्यू है वह कितने हैं, उनतीस डिग्री दो मिनट। अब आपसे जो प्रश्न पूछे जाएगा इस लाइन से वो ये होगा कि यहां पर भारत के सबसे दक्षिणी भाग से लेकर सबसे उत्तरी भाग के बीच, है ना, उत्तरी भाग के बीच कितनी अक्षांशीय रेखाएं खींची जा सकती हैं, बोल देना उनतीस रेखा, क्योंकि ये जो वैल्यू है मिनट वाली वो तो पूरी तरह से नहीं खींची जा सकती। लेकिन आपको ब-, अच्छा एक चीज और, जो अक्षांशीय रेखाएं हमने बताया आपको, हमने क्या बताया था, ये हमारी पृथ्वी इक्वेटर, इसके पैरेलल रेखाएं हैं। तो आपने देखें तो कितनी मैक्सिमम पैरेलल रेखाएं हो सकती हैं, है ना। यहाँ पर क्या होगा, एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, एक एक डिग्री, अ, के अंतर पर अक्षांशीय रेखाएं को हम खींच सकते हैं। तो उसी तरह से अगर आपसे कोई पूछ ले कि भैया सबसे उत्तरी और दक्षिणी भाग के बीच में कितनी हम देशांतर रेखाएं खींच, सॉरी अक्षांशीय रेखाएं खींच सकते हैं, उनतीस, एक एक डिग्री के अंतर। आगे वाले पॉइंट पर बढ़ जाते हैं, ठीक है। भारत का जो देशांतर विस्तार है अब उसको भी देख लिए। तो हमने यहां से लेकर यहां तक के विस्तार को देखा, देखा क्या, थोड़ा सा देखा। जैसे जैसे क्लास बढ़ेगी सब फैक्ट कॉन्सेप्ट एक दूसरे से जुड़ेंगे, तब आपको पता चलेगा अरे क्लास कहां से कहां पहुंच गई। अब थोड़ा सा देखते हैं देशांतर विस्तार। अब ये देख लीजिए, ये हमारे देश का सबसे पश्चिमी भाग है, यहां से कोई देशांतर गुजरता होगा, है ना, दक्षिण की ओर जाता होगा ना, जैसे हमने बताया देशांतर रेखाएं क्या होती हैं, उत्तर दक्षिण जाती हैं। और ये रहा हमारे देश का सबसे पूर्वी भाग, यहां से भी, अरे और इसको इधर ले जाए, यहां से भी कोई देशांतर रेखा गुजरती होगी, बिल्कुल गुजरती होगी। तो इसका जो देशांतरी विस्तार है वह कितना है, तो हमने क्या किया, सबसे पश्चिमी स्थान को सबसे पूर्वी स्थान तक अगर हम मिलाएं तो क्या पता चलेगा कि भैया जो हमारे भारत का देशांतरी विस्तार है वह अड़सठ डिग्री साठ, आ, सात मिनट पूर्वी देशांतर से, यहां से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। अब देखो यहां पर कौन सा जो, आ, देशांतरी मान है उसका वैल्यू कितना होगा, अड़सठ डिग्री सात मिनट, ठीक है।
अच्छा, यहां पर आ जाएंगे तो कितना होगा, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट। यहां पर ये भारत का देशांतर विस्तार। इसका मतलब है इसके बीच में इतनी कितनी रेखा देशांतर रेखाएं, एक एक डिग्री देशांतर पर रेखाएं, डिग्री के अंतर पर देशांतर रेखाएं खींची जाती हैं। तो इस जिस तरह से हमने अक्षांश रेखाओं को देखा उसी तरह से हम देशांतर रेखाओं को भी देख सकते हैं। इसका विस्तार कहाँ से भारत का, यहाँ से लेकर वहां तक, ठीक है, इतने देशांतरों के बीच में इसका विस्तार है। भारत का जो सबसे पश्चिमी स्थान है, ठीक है, अर्थात देखिए हमने कहा कि यहां पर कितना वैल्यू है, sixty eight degree seven minute, right. तो यहां पर कोई स्थान होगा ना, जैसे यहां पर अक्षांश जो था, यहां पर एक अक्षांश था, वहां पर कोई स्थान था, यहां पर भी कोई स्थान था। कौन कौन से स्थान थे अभी हमने आपको बताया, यहां पर और यहां पर भी तो कोई स्थान होगा। और अभी आपको पता है कुछ दिन पहले माननीय जो है कि गृह मंत्री जी यहां पर गए थे, चाइना वाले नाराज हो गए। चाइना वालों ने कहा कि आप हमारे क्षेत्र में आए हैं, है ना। भारत के लोगों ने कहा बहुत पीटे जाओगे, है ना, 1962 नहीं है, है ना, 1962 में तुमने हम हमारे ऊपर युद्ध थोप दिया था। हालांकि 1962 में भी अगर चाइना से हमें पहले से खतरा महसूस हो रहा होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, हम लोग दरअसल युद्ध के लिए तैयार ही नहीं थे। जैसे आप बहुत, जैसे आप बहुत शक्तिशाली हैं, आप कहीं जा रहे हो, आप पर चार लोग टूट पड़े, क्या कर लोगे बताओ, है ना। आप यही कहोगे कि भैया गलती से हमला हो गया ना तो चारों को मैं पटक पटक के मारता। ठीक वही 1962 में था। लेकिन अभी की पोजीशन क्या है, अब हम चाइना को लेकर सतर्क हैं। तो चाइना अगर किसी भ्रम में है कि भैया हमारे पास तो बड़ा पैसा है, हमारे पास फाइटर जेट ज़्यादा है, सही बात है, उनकी नेवी भी हमसे बड़ी, सही बात है, लेकिन सबसे बड़ी बात है हम तुमसे तैयार हैं। तो अभी किबूथू में गए थे माननीय जो है कि गृह मंत्री जी, चाइना ने गुस्सा दिखाया तो भारत के लोगों ने, गृह मंत्री जी ने, विदेश मंत्रालय ने, प्रधानमंत्री जी ने अपने ट्विटर से सभी लोगों ने कहा बहुत पीटे जाओ, मतलब ये नहीं बोला पीटे जाओगे, इसका मतलब यही था कि ठीक से हो जाओ, है ना, परिस्थितियां बदल गई हैं, अब हम समझ गए हैं तुम बहुत ज़्यादा धोखेबाज हो, चालाक इंसान, तुम युद्ध तो थोप सकते हो, तो हम तैयार हैं, ठीक है। तो ये किबिथू, तो उसका जो है यहीं पे लिखा हुआ है। तो भारत का जो सबसे पश्चिमी स्थान है इसको बोला जाता है गौ, जो है कि गौर मोता या गुहार मोता बोला जाता है, इसका ये स्थान जो यहाँ पर है। और जो सबसे पूर्वी भाग है, है ना, सबसे पूर्वी स्थान, उसका क्या नाम है, किबिथू। अरुणाचल प्रदेश में सबसे पूरब में जो स्थान है किबिथू। अच्छा, उसका जो देशांतीय विस्तार है वो कितना है, सत्ता संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ठीक है। तो आप इन दो चीजों को समझ पाए। अगला गौरमोता, ये जो क्षेत्र देख रहे हैं, जो हमने कहा कहां पर सबसे पश्चिमी स्थान है, यही तो क्षेत्र है सरक्रीक वाला। सरक्रीक, सरक्रीक क्या है, स्थलीय भागों में जो है कि जल प्रवेश कर गया है। यहाँ पर आप देखेंगे ना तो गुजरात की जो तटीय सीमा है कटी फटी है, तो उसमें क्या हुआ, जल प्रवेश कर गया है, तो ऐसे क्षेत्रों को बोला जाता है सरक्रीक, ठीक है।
तो गौर मोता सरक्रीक क्षेत्र में आता है और यहीं पर एक सरोवर है जो आपसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, सरक्रीक वह अवस्थित है, ठीक है। भारत का जो देशांतरीय विस्तार है, जैसा कि हमने देखा यहाँ पर गौर माता, यहाँ पर किबिथू, है ना, इसका जो वैल्यू है संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, अड़सठ डिग्री जो है कि सात मिनट यहाँ का इसका। अब इन दोनों का अंतर भी देख लीजिए। तो अगर हम क्या करें, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट में से घटा दें अड़सठ डिग्री सात मिनट को, तो हमें क्या पता चलेगा, यहाँ पर भी लगभग हमें क्या पता चला कि जितनी अक्षांशीय वैल्यू थी उतनी ही देशांतरीय वैल्यू है, तो उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट आएगा। अब देखो वहां पर कितना था, यहाँ पर क्या था उनतीस डिग्री दो मिनट, यहाँ पर कितना आया उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट, ठीक है, उनतीस डिग्री अट्ठारह मिनट। तो अगर देखो अब चूंकि उनतीस से ज्यादा है इसीलिए हम इसको क्या कर देते हैं, सीधा सीधा लिख देते हैं तीस डिग्री, है ना, तीस डिग्री, क्योंकि उनतीस तो कंप्लीट है, उससे आगे है। तो इसीलिए आपने किताबों में लिखा होगा कि भारत का भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार, ठीक है, भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार, देशांतरीय विस्तार लगभग क्या है, तीस डिग्री है, लगभग क्या है, तीस डिग्री का, ठीक है, क्लियर हो गया। तो उनतीस से ज्यादा है दोनों ही वैल्यू, तो इसीलिए हम उसको लगभग तीस डिग्री लिख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब जैसा कि हमने देखा कि जितनी अक्षांशीय वैल्यू अर्थात यहां से लेकर यहां तक आ रही है, उतनी ही लगभग देशांतरीय वैल्यू भी आ रही है। अब देखो इस इन चीजों को मिलाकर ऐसे एक कोण बनाने का प्रयास करिए, ये कोई आकृति होती है क्या? तो देखिए भारत का देशांतरीय विस्तार भी अक्षांशीय विस्तार की तरह ही है और वह उनतीस से ज्यादा है, इसीलिए लिखा गया तीस डिग्री, ठीक है। देशांतरीय और अक्षांशीय विस्तार का लगभग एक समान होने के कारण ही भारत की जो आकृति है वो चतुष्कोणीय बन पाती है। बन पाई है क्या? देखिए बन पाई है। इसीलिए हमने कहा कि एक एक चीज को समझना होगा। इस चीज को आपने बहुत बार पढ़ा होगा, तेजी से पढ़ लिए होंगे, लेकिन तेजी इतनी भी तेजी नहीं है ना कि मालूम चला आपकी बार बार पढ़ी जा रहा है और प्रोडक्टिविटी नहीं है, है ना, समझ के पढ़ेंगे ना। तो यहाँ पर अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार का लगभग भारत एक समान है और इसकी आकृति कैसे हो जाती है, चतुष्कोणीय हो जाती है। यहाँ पर स्पष्टीकरण दिया गया है, भारत के प्रायद्वीप की आकृति लगभग त्रिभुजाकार है। हाँ, यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रायद्वीप। अब प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है? देखो यह जो हमारा भाग है ना, यहाँ पर आपको पता है ये वाला जो हमारा हिस्सा है ना, ये वाला क्यों, कौन सा पठार वाला हिस्सा, यह जो है कि लगभग त्रिभुजाकार में, तो बिल्कुल सत्य है। इसको अगर आप ऐसे मिला दें तो लगभग त्रिभुज के आकार में आपको चीजें देखने को मिलेंगे। हाँ, पूरे भारत की जो आकृति है वो लगभग चतुष्कोणीय हो जाती है, ठीक है। अगला जो पॉइंट है वह है बाईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा से दक्षिण का जो भाग है वह प्रायद्वीप कहलाता है। अब कुछ लोग कहेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत हम वर्ड सुनते हैं, तो देखो आपको पता है यहां से एक रेखा गुजरती है, एक सेकेंड देना, ए एस, ठीक है, यहां से एकदम सीधी रेखा खींच दीजिए, ठीक है, इस तरह से। यह कौन सी रेखा है? कर्क रेखा। और कर्क रेखा अभी बताएंगे, कर्क रेखा पर भी हम बात करेंगे। तो कर्क रेखा का जो अक्षांशीय वैल्यू है वह है साढ़े तेईस डिग्री। अब उससे थोड़ा सा दक्षिण में आइए और आप आ जाइए 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, अर्थात इसके पास से ही एक रेखा ऐसे डॉटेड लाइन में बना लीजिए, है ना। अब इसके जो दक्षिण का भाग है ना, इसको बोलते हैं प्रायद्वीपीय भारत, ठीक है। तो आपके क्लियर करने के लिए देख लीजिए, ये त्रिभुज के रूप में भी बन जा रहा है और ये है हमारा प्रायद्वीपीय भारत। क्लियर हो गया, बहुत सी चीजें आपकी क्लियर हो रही होंगे। तो 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा से दक्षिण का जो भाग है उसको हम प्रायद्वीपीय भारत के नाम से जानते हैं। उत्तर दक्षिण भारत का विस्तार, अब देखिए हमने ये देख लिया कि भैया यहां से लेकर यहां तक जो अक्षांशीय विस्तार है लगभग 30 डिग्री का है, एग्जैक्ट कितना है मैंने बता दिया। और यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक का जो विस्तार है पूरा पश्चिम वो कितना है। तो यहां पर लिखा हुआ है कि उत्तर दक्षिण भारत का जो विस्तार है वह 29 डिग्री, हमने क्या देखा था 29 डिग्री 2 मिनट, है ना, 29 डिग्री 2 मिनट को इंटू कीजिए 111। अच्छा ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको अक्षांश और देशांतर रेखा के वीडियो में यह बताया था कि दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है, तो शायद आपको याद होगा, बता दें, चलो बता देते हैं, है ना, 111। और दशमलव में क्या है आप बताइएगा, 1 3 है कि कुछ और है। तो मैंने आपको अब देखो यह जो आगे वाली डिजिट है मैंने हटा दी, मैंने देशांतरी विस्तार भी आपको बताया था, वहां पर भी बताया था 111, वहां पर भी लिखते हैं, लेकिन पॉइंट के बाद चेंज होता है। तो मैंने कितना बताया था आप मुझे कमेंट में बताइएगा। अब पॉइंट वाला हटा देते हैं, है ना। मान लो हम इससे ही कैलकुलेट कर लें, इससे ही कैलकुलेट करेंगे ना तो भी आपका आंसर लगभग वही आ जाएगा। अर्थात मेरा जो पॉइंट है कि यहां से लेकर यहां तक जितने अक्षांश हैं कितना है 29 डिग्री 2 मिनट। जब हम उसके दो अक्षांश रेखाओं के बीच की जो दूरी है जो लगभग 111 किलोमीटर है, है ना, 111 किलोमीटर से ज़्यादा होती है, 111.13 किलोमीटर होती है। जब हम उससे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें पता चलेगा यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी है वह कितनी है, 3214 किलोमीटर। और वहीं अगर देशांतरी जो वैल्यू है वह हमको कम मिलेगी। देशांतरी जो वैल्यू है पूरब पश्चिम का अगर हम विस्तार देखें तो कितना मिलेगा, किलोमीटर है ना। अब आप, आप प्रश्न करोगे है ना, मुझे पता है आप प्रश्न करेंगे, प्रश्न ये करेंगे कि सर यहाँ आपने अभी हमें बताया कि अक्षांशीय विस्तार भी लगभग 30 डिग्री, लगभग 30 डिग्री, देशांतरीय विस्तार भी लगभग 30 डिग्री और 29 डिग्री समथिंग दोनों का वैल्यू आ रहा था। तो अगर आप यह कह रहे हैं कि यहां से लेकर यहां तक कि जो अक्षांश है उनके बीच की दूरी को अगर हम एक दो देशांत दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी अर्थात 111 से कैलकुलेट करेंगे तो इतना आ जाएगा। तो फिर यहां पर देशांतरीय विस्तार भी तो इतना ही है, तो फिर यहां पर भी उतनी ही दूरी, क्योंकि यहां पर भी हम मल्टीपल किससे करना चाहिए, आप कहेंगे 111 से, नहीं। अब देखो मैं फिर से जहां पर आपको मैं लेकर रुकिए, आपको पता है मैं यहां पर बना देता हूं बच्चों, मैंने आपको बताया था कि जो देशांतर रेखा है जीरो डिग्री रेखा मान लो ऐसे खींची। अब उसके बाद क्या होता है, ये जो देशांतर रेखाएं हैं यह पोल पर जाकर क्या होती हैं, जैसे जैसे आप विषुवत रेखा से, एक सेकंड दीजिएगा, बस एक सेकंड दीजिएगा बच्चों, है ना, ये थोड़ा सा हम तरबूज जैसा बना लें या फिर ठीक है, अब मान लेते हैं ऐसे एक हमने ऐसे रेखा खींच दी। अब आप देख सकते हैं कि यहां पर यह है जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के, के पास दो देशांतरों के बीच की जो दूरी है वो अधिकतम है और यहां पर आकर सभी रेखाएं क्या हो गई, मिल गई हैं। और जैसे जैसे आप जीरो डिग्री अक्षांश रेखा से चाहे दक्षिण की ओर जाइए या उत्तर की ओर जाइए, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कम होती है। तो हमारा यह जो स्थान है ये क्या है, इक्वेटर से दूर हो गया है, इसीलिए यह जो फॉर्मूला है अप्लाई नहीं होगा। यहां पर अगर देखो हमारा जो देश है ना वह कुछ यहां पर होता तो उसकी वैल्यू कुछ और होती, यहां से लेकर यहां तक की वैल्यू कुछ और होती। हमारा देश क्या है, उत्तर में है, और इसके वजह से हमारे देशांतरीय विस्तार ज्यादा होने के बावजूद, इतना ज-, आ, मतलब लगभग 30 डिग्री का देशांतरीय विस्तार होने के बावजूद किलोमीटर में दूरी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, क्योंकि जैसे जैसे हम इक्वेटर से पोल की ओर जाते हैं देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कम होती चली जाती है, क्योंकि अल्टीमेट उनको देश, आ, जो हमारा नॉर्थ पोल है साउथ पोल है वहां पर जाकर एक दूसरे से मिल जाना। ठीक है, तो वही चीज यहां पर लिखा हुआ है। पूर्व पश्चिम भारत का जो विस्तार है वह 2933 किलोमीटर हमें देखने को मिलता है। ठीक है, उत्तर दक्षिण और पूरब पश्चिम का जो विस्तार में अंतर है, देखिए हमने कहा कि देशांतरी जो दूरी है वह कितना है, आ, 2933 किलोमीटर। अक्षांशीय दूरी को अगर हम किलोमीटर में देखें 3214 किलोमीटर। इसमें से अगर हम माइनस कर लें कि भैया अंतर कितना आया, अर्थात समान अक्षांश और देशांतर होने के बावजूद, जैसे हमने कहा 30 डिग्री अक्षांशीय विस्तार लगभग 30 डिग्री, देशांतरी विस्तार लगभग 30 डिग्री, फिर भी अंतर कितना, तो आप इन दोनों को क्या कर लीजिए, यहां पर माइनस कर दीजिए, और वो कितना आएगा, इसमें से माइनस कर दीजिएगा इसको, तो 281 किलोमीटर।
ठीक है, अब देखो अगर आ, आपसे ये पूछ लिया जाए कि अगर हमारा जो देशांतरीय विस्तार है वो यहाँ पर ना होकर यहाँ पर होता तो क्या यही दूरी होती? तो कहना नहीं, हम जितना ही इक्वेटर की ओर जाएंगे तो हमारा जो लगभग 30 डिग्री देशांतर का वैल्यू है वो बढ़ता चला जाएगा। अर्थात अगर हमारा यह जो भाग है ना ये यहाँ पर होता तो अलग वैल्यू होती, अगर यहाँ पर होता तो तो बहुत ही अलग वैल्यू होती। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। तो हमने क्या देख लिया, हमने ये देख लिया कि भैया अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार प्रायद्वीपीय भारत के पूर्व में। अब देखिए तो हमने अक्षांशीय विस्तार विस्तार देखा। अब इसके पूर्व में देखेंगे तो हमें पता चलेगा भैया ये है बंगाल की खाड़ी, ठीक है, इधर है आपको अरब सागर और इधर है इंडियन ओशन। अब हम आगे के टॉपिक की पृष्ठभूमि आपके लिए तैयार कर रहे हैं। तो प्रायद्वीपीय भारत के पूर्व में बंगाल की खाड़ी देख लीजिए है, पश्चिम में अरब सागर बिल्कुल देख लीजिए है, है ना। कुछ लोगों को ये भी नहीं पता होगा कि अरब सागर और कहाँ पर कौन है, लेकिन नहीं ऐसा नहीं, सबको पता होगा, है ना। दक्षिण में हिंद महासागर हमको मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो पॉइंट है वो समझिए। पॉइंट हमने ये देखा कि भैया हमारा जो अक्षांशीय विस्तार है यहाँ से शुरू होकर मुख्य स्थलीय भाग का यहाँ तक है, लेकिन स्थलीय भाग में जब हम क्या करते हैं इधर से इधर की ओर जाते हैं तो क्या होता है, अक्षांश बढ़ रहा है। तभी तो इसकी वैल्यू है एट डिग्री फोर मिनट, इसकी है थर्टी सेवन डिग्री सिक्स मिनट, बढ़ बढ़ रहा है ना। लेकिन हमारा जो पूरा सागरीय भाग है वो अब भारत के दक्षिणी हिस्से तक ही सीमित है। अर्थात जो पॉइंट है वो ये कि भारत का जो जलीय विस्तार है वह जितना स्थलीय अक्षांशीय विस्तार है उतना नहीं है। अगर हम देखें तो यहां से क्या कर सकते हैं, एक रेखा हम खींच सकते हैं ऐसे, तो हमारा जो जलीय विस्तार है ये वो यहां से लेकर इसके बीच में, इधर अगर हम देखें तो अरब सागर का सबसे उत्तरी भाग यहां से लेकर इस बीच में, तो भारत का जो स्थलीय विस्तार है वह ज्यादा है जलीय विस्तार से। बस मेरा पॉइंट इतना था। अच्छा, अब ये जो जो भी जलीय क्षेत्र है ये क्या है, गर्म होगा। क्यों गर्म होगा? क्योंकि भैया देखो यहीं पर है इक्वेटर, और आपको इक्वेटर मतलब विषुवत रेखा। अब विषुवत रेखा पर गर्मी ज्यादा पड़ती है, जब गर्मी ज्यादा पड़ती है तो यहाँ का जल भी तो क्या होगा, गर्म होगा, और जब जल यहाँ का गर्म होगा तो उसकी गर्मी का प्रभाव इस जलीय क्षेत्र में भी देखने को मिलेगा, है कि नहीं। गर्म पानी है, जिधर जाएगा उधर गर्मी को क्या करेगा, बढ़ाएगा। सागर एवं महासागर के चारों ओर कुछ अन्य सक्रिय खाड़ियां भी हमें देखने को मिलेंगी, कुछ क्रीक मिलेंगे, कुछ जलसंधियां और चैनल हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलो अच्छा, भारत की जलीय सीमा की यहाँ पर बात की गई। स्थलीय सीमा तो आप पढ़ते हैं, जलीय सीमा देखिए इंडोनेशिया, आप देख लो ये रहा इंडोनेशिया, ठीक है। थाईलैंड, इधर की ओर आएंगे आपको थाईलैंड मिल जाएगा। म्यांमार ये रहा, यहाँ पर ये देखिए, जब ये आप देख रहे हैं ना अंडमान निकोबार आइलैंड, ये अंडमान सागर, तो यहाँ पर आपको थाईलैंड मिल जाएगा। बांग्लादेश, पाकिस्तान, मालदीव और श्रीलंका से लगती, ठीक है। भारत की सामान्य जानकारी का ये जो चैप्टर इंपॉर्टेंट है।
जो भारत की स्थलीय सीमा है, अब उसको देख लीजिए, स्थल कहाँ कहाँ पर, इधर देख सकते हैं पाकिस्तान, इधर अफगानिस्तान, इधर चाइना, इधर नेपाल, इधर भूटान, ठीक है, यहाँ पर बांग्लादेश आप देख सकते हैं, ठीक है, तो सात देशों के साथ लगती है। अच्छा, अब यह जो हमने क्षेत्र देखा, इससे यह पता चला कि भैया हमारा जो जलीय क्षेत्र है वो गर्म जलीय क्षेत्र है। स्थलीय भाग का अभी हमें कुछ पता नहीं है कि कहाँ पर क्या होगा। अब पता चलेगा कि स्थलीय भाग किस तरह की विशेषता रखते हैं। हम उत्तर में देखते हैं हमारा हिमालय विस्तार, यहाँ पर हम क्या देखते हैं, हिमालय। तो भारत के उत्तर में हमें हिमालय एक वलित पर्वत के रूप में मिलेगा। वलित पर्वत का मतलब ऐसा पर्वत जिसमें बल पड़ा हो। जैसे मैं बार बार एक एग्जाम्पल देता हूं और वो एग्जाम्पल अब यहाँ पर भी यूज होगा। सूजी का हलवा होता है, उसको क्या कीजिए, आप बनाइए, थोड़ा सा ठंडा हो जाए, पूरी तरह से ठंडा ना हो, दोनों तरफ से हाथ से उसको दाबिए, वो क्या होगा, बीच में से उठ जाएगा। ठीक इसी तरह से आपने बचपन में खिलौने बनाए होंगे, मिट्टी लीजिए, उसको ऐसे दाबिए, वो भी क्या होगा, ऊपर की ओर उठ जाएगा, हो जाता ना वैसे। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला कुछ ऐसा अवसाद था, सेडिमेंट था, जिसको आगे मैं बहुत डिटेल में समझाऊंगा, जैसा कि आपको आप में से बहुत से लोगों को पता। तो यहाँ पर जो अवसाद है उस पर जब आप दबाव डालोगे, ये भाग क्या करेगा, ऊपर की ओर उठ जाएगा, है ना। तो हिमालय के रूप में हमें एक बलित पर्वत, पश्चिम में हमें एक थार मरुस्थल, यहाँ पर हम देखेंगे तो हमें थार मरुस्थल देखने को मिलेगा। अब देखिए क्यों मैं बता रहा हूँ, पूरब में हम आर्द्र पर्वतीय भाग देखेंगे, यहाँ पर पूरब में आर्द्र पर्वतीय भाग, और दक्षिण में हम क्या होगा, सागरी प्रभाव रखने वाले क्षेत्र। इसका मतलब यह है कि भारत के अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार को अगर हम सही से देखें और समझें तो हमें पता चलेगा यह जो इक्वेटर के पास वाले क्षेत्र हैं इनको बोलेंगे निम्न अक्षांश वाले भारत के क्षेत्र। यह जो क्षेत्र हैं इनको बोलेंगे उच्च अक्षांश वाले भारत के क्षेत्र। निम्न अक्षांश वाले जो भारत के क्षेत्र की जलवायु है वो अलग होगी, यहाँ की अलग होगी। जैसे कि आपको पता है ये हमारी पृथ्वी, ये रहा हमारा इक्वेटर, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। इस जीरो डिग्री अक्षांश रेखा से जैसे जैसे क्या करोगे आप पोल की ओर जाओगे, जैसे जैसे आप पोल की ओर जाएंगे तो आपको क्या पता चलेगा, आप ठंडे क्षेत्र की ओर जा रहे हैं, है कि नहीं। इसका मतलब है कि इक्वेटर और उसके आसपास के क्षेत्रों में क्या होता है, गर्मी ज्यादा पड़ती है। क्यों? मान लो यहाँ पर है सूर्य, और जब सूर्य यहाँ पर है तो सूर्य की किरणें इक्वेटर और उसके आसपास वाले क्षेत्रों में सीधी पड़ती हैं, लेकिन पोल तक वह तिरछी पड़ती है। अब एक टॉर्च लीजिए, टॉर्च को ऐसे दबाइए, और टॉर्च को इस तरह से दबाएंगे तो उसका जहां पर फोकस बनेगा वहां पर प्रकाश ज्यादा। फोकस से जैसे जैसे आप दूर जाएंगे प्रकाश क्या होता जाएगा, कम होता चला जाएगा। इक्वेटर पर सूर्य की किरणें लगभग लंबवत होती हैं, है ना, और इसके कारण यहाँ पर गर्मी ज्यादा। जैसे जैसे पोल की ओर जाएंगे ठंडा। इसका मतलब है कि भारत में भी यह जो क्षेत्र है ये इक्वेटर के पास में है और इक्वेटर के पास होने के कारण इसकी जो जलवायु है गर्म होगी। और यह जो क्षेत्र है ये क्या है, इक्वेटर से दूर है, तो इसकी जलवायु क्या होगी, ठंडी होगी। क्लियर हो? अच्छा, अब देखिए यह हमने देख लिया कि भैया जैसे जैसे अक्षांश बढ़ता है, है ना, तो हम जब निम्न अक्षांश से उच्च अक्षांश अर्थात 90 डिग्री नॉर्थ या फिर 90 डिग्री साउथ की ओर हम जाएंगे तो क्या होगा, हम ठंडे क्षेत्रों की ओर जा रहे हैं। लेकिन जब हम बीच में आएंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारे यहाँ पर जो सर्वाधिक गर्मी पड़ती है वो इस क्षेत्र में पड़ती है। अब प्रश्न आएगा कि ऐसा क्यों है, आखिर यहाँ पर इतनी गर्मी क्यों पड़ती है? इसका आंसर मैं अगले वीडियो में दूंगा, जब हम क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे कर्क रेखा में के विषय में बात करना। तो कर्क रेखा के विषय में जो हमारी कल से जर्नी स्टार्ट होगी, अर्थात इससे हम आगे बढ़ेंगे। तो अगर आपको पता है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी क्यों पड़ती है तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज मैं इसी से कल की जर्नी स्टार्ट करूंगा। तो यहाँ पर हमने भारत के अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार को देखने और समझने का प्रयास किया है। मैंने प्रयास ये किया कि बहुत बेसिक तरीके से सामान्य शब्दों में समझाने का प्रयास करूं। अगर आपको वास्तव में ये समझ में आया है तो इस टॉपिक को कुछ नहीं करना है, लिंक को लीजिए और इसके लिंक को कॉपी करके स्टेटस पर, अपने सोशल मीडिया साइट्स पर सर्कुलेट कर दीजिए, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जिनको फ्री की क्लासेस, निःशुल्क क्लासेस देखने की आवश्यकता होगी, ताकि वह भी अपने सपने अपने सपने को साकार कर सकें, अपने रिजल्ट को प्राप्त कर सकें। तो उनका भी रिजल्ट हमसे जुड़कर, अर्थात वह हमसे मित्र बन जाए Result Mitra के माध्यम से, तो उनका भी सपना साकार हो सकता है। बाकी आप मेरे अर्थात हमारी टीम के सभी जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं Result Mitra के, जुड़े रहिए। वहाँ पर हम बहुत सी चीज़ों को दे रहे हैं। दूसरा, कुछ ही दिनों में हमारा ऐप आने वाला है जहाँ पर हम आपको टेस्ट सीरीज भी देने जा रहे हैं। वहाँ पर आप जो है कि प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज सॉल्व करने वाले हैं। तो जुड़े रहेंगे तो बहुत से अपडेट आपको मिलते रहेंगे और आप हमारी सुविधाओं का लाभ उठाते रहेंगे, जिससे आप अपना रिजल्ट प्राप्त कर पाएं। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, thank you so much, thank you so much.